गाइस, तो पहली पोएम से स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है My Mother at 66। तो ये पोएम में हमारी जो पोएटेस है उनका नाम कमला दास है और वो गाड़ी में बैठ के अपनी मदर के साथ एयरपोर्ट तक जा रही हैं। बीच रास्ते में वो अपनी मम्मी को देखती है और देखती है कि उनकी मम्मी बहुत बूढ़ी हो चुकी है और उनके फेस पे वो जो बुढ़ापा है वो प्रेजेंटली उनको दिख पा रहा है और वो देख के उन्हें बहुत डर लगता है और ये महसूस होता है कि क्या कोई एक ऐसा दिन ना आ जाए जिस दिन मेरी माँ मुझे छोड़कर जो है इस दुनिया से चली जाए। तो वो बहुत जो फील करती है उस कार में बैठते समय जब उनकी माँ उनके बराबर में बैठी थी, जो डर वो महसूस करती है वो आज हमें बता रही हैं इस पोएम के थ्रू। तभी इस पोएम का नाम है My Mother at 66। So let's study. Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me. तो हमारी पोएटेस जा रही थी, कैसे जा रही थी? गाड़ी में बैठकर जा रही थी, ड्राइव कर रही थी अपने घर से कोचिन के एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पे जा रही थी, फिर कोचिन की फ्लाइट लेके भैया कोचिन चली जाती, ठीक है। लास्ट फ्राइडे की मॉर्निंग की बात है, अगर आ जाए भैया कब की बात है, कब जा रही थी, तो भाई लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग को ये गाड़ी में बैठी हुई थी, ठीक है, एयरपोर्ट तक जा रही थी और तभी ये देखती है कि इनकी मदर जो है इनके बराबर में बैठी हुई है, ठीक है। I saw my mother beside me, इनकी मम्मी इनके बराबर में बैठी हुई थी। एंड कैसे बैठी हुई थी वो? Dozed, open mouthed, her face ashen like that of a corpse. Doze मतलब होता है बैठे बैठे सो जाना, एक झपकी सी मार लेना। तो क्योंकि जो है बुढ़ापे में ना एनर्जी लेवल डाउन होते रहते हैं, बंदा जल्दी थकने लगता है, तो इनकी माँ भी गाड़ी में बैठे बैठे थक गई हैं और सो चुकी हैं बैठे बैठे। ओपन माउथेड, थोड़ा सा मुंह खुला हुआ है उनका जिस समय वो सो रही हैं। And her face ashen like that of a corpse. और उस समय हमारी पोएटिस देखती है कि मेरी माँ के जो चेहरा है उसका जो रंग कैसा हो गया है, ग्रेश कलर का हो गया है। ऐश क्या होती है? राख, जैसे राख का कोई रंग नहीं होता है ना, चमकदार सा, बिल्कुल डल सी होती है। तो यहाँ वो कह रही है कि मेरे को मेरी माँ का फेस बहुत डल लग रहा है, ashen like that of a corpse, बिल्कुल एक कॉप्स मतलब होता है डेड बॉडी। तो देखो उनको इतना ज़्यादा अपनी माँ के फेस पे बुढ़ापा दिख रहा था, डलनेस दिख रही थी, दैट उन्होंने अपनी माँ के फेस को कंपेयर किससे करा, एक डेड बॉडी से, कि वो जो चमक थी, वो जो यंग होते हुए जो सुंदरता, वो जो एक जो है चमक मेरे माँ के चेहरे पे होती थी, वो अब नहीं है, वो बहुत डल लग रही है, ठीक है। And realise with pain that she was as old as she looked. तो जैसे ही वो ये चीज़ देखती है तो उन्हें रियलाइज होता है और बहुत मन से दर्द होता है कि अब मेरी माँ बहुत बूढ़ी हो गई है। अब उन्हें क्यों डर लग रहा है उनकी माँ के बूढ़े होने से, कि you know old age is approaching death, तो इसलिए वो डर रही है कि वो इतनी बूढ़ी होती जा रही है तो कहीं वो मुझे छोड़ के जो है किसी दिन चली ना जाए, ठीक है। फिर वो क्या करती है, जैसे उनके मन में ये डर आता है, but soon put that thought away and looked out at the young trees sprinting, the merry children spilling out of their homes. तो जैसे कि वो गाड़ी चलाकर जा रही थी तो उन्होंने क्या करा, जैसे उनके मन में ये डर आया तो उन्होंने, हम कहते हैं ना नहीं नहीं हम इस बारे में नहीं सोचेंगे, हमें ऐसी गलत बात नहीं सोचनी चाहिए, तो उन्होंने भी ऐसी करा, उन्होंने कहा I, I soon put that thought away कि मेरी माँ मरने वाली हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, उनको वो बात को मैंने अपने दिमाग से बाहर निकाला और मैंने गाड़ी से बाहर देखा। और जैसे ही उन्होंने गाड़ी से बाहर देखा उन्हें क्या दिख रहा था, उन्हें यंग ट्री स्प्रिंटिंग दिख रहे थे।
यंग ट्रीज क्या हुए, जैसे कि जो पेड़ होते हैं हमारे, जो नए नए से पेड़ थे उनको स्प्रिंट करते हुए देख रहे थे। स्प्रिंट क्या होता है, बहुत तेज दौड़ लगाना, जैसे वो टेम्पल रन में भी स्प्रिंट का फीचर मिलता है, स्प्रिंट रेसेस होती है जिसमें बहुत तेज दौड़ा जाता है। तो स्प्रिंट क्यों लग रहा था उनको, जब भी आप भी कभी गाड़ी से जाते होगे तो बराबर में जो भी चीज़ होती है ऐसा लगता है हमारे साथ भाग रही हो, जैसे पेड़ दिखते हैं भगते हुए, चांद दिख रहा होता है जो है, इसलिए उन्हें लगता है कि यार ये पेड़ मेरे साथ साथ भाग रहे हैं। वो जो है उन ट्रीज को देखती है तो वो कैसे लग रहे थे, बहुत यंग, फुल ऑफ एनर्जी, भागते हुए। और वहीं पे उन्होंने अपनी अपनी मम्मी को देखा था, वो कैसी थी, डल, बिल्कुल एनर्जी नहीं थी, सोई हुई थी। तो यहाँ पे अब वो हमारे को कंपैरिजन दिखा रही हैं कि गाड़ी के अंदर क्या माहौल उन्हें दिखा, उनकी माता जो है वो बहुत डल हो चुकी हैं, बहुत एनर्जी लेवल उनका डाउन है, she is approaching towards death. और वह जैसे ही वो गाड़ी से बाहर देखती है तो उन्हें वो पेड़ दिखते हैं जो यंग पेड़ है, तो यंग और ओल्ड एक कंट्रास्ट तो दिखाई दिया। उसके बाद वो देखती है the merry children spilling out of their homes. Children, छोटे छोटे बच्चे, बचपना जिनकी लाइफ अभी शुरू हुई है, बसें करते हुए वो घर से स्पिलिंग मतलब जैसे बच्चे दौड़ते हुए नहीं आते, मम्मी कहते हैं जाओ पाँच बजे खेलने बाहर, तो वो दौड़ते हुए बाहर जाते हैं। तो वैसे ही वो उन बच्चों को देखती है, गाड़ी से बाहर देखती है तो उन्हें कुछ पेड़ दिखते हैं, पार्क दिखाओ, कुछ दिखाओ, और बहुत सारे बच्चे जो है खेलते हुए दिखते हैं। और वो देखकर वो हमारे को एक कंट्रास्ट दिखा रही है गाइस, एक लाइफ की असलियत बता रही है हमारे को between the young age and adulthood, और जो है कहीं ना कहीं मौत का और जो आपकी लाइफ है उसका कंट्रास्ट वो दिखा रही है हमारी पोएटेस इन इमेज के थ्रू। तो बच्चे उन्होंने क्यों ऐड करे कि बच्चे तो यंग है, बच्चों जो है एक एनर्जी शो करे, वाइब्रेंट जो है एक माहौल बच्चे बना रहे हैं। और वहाँ जब उन्होंने अपनी मदर को देखा तो उनको देखकर उन्हें क्या दिख रही थी, अप्रोचिंग डेथ। ठीक है, तो ये रहे सारे वर्ड मीनिंग, बाद में आप जो है रीड कर लेना इनको, आगे पढ़ते हैं हम। ठीक है, अब जो है वो एयरपोर्ट पे पहुंच जाती हैं तो क्या करती है, let's study. But after the airport security check, standing a few yards away, तो एयरपोर्ट के सिक्योरिटी चेक पे जैसे सब हमें बाय नहीं करी होती हमारे रिश्तेदार, तो उनकी माँ उनसे कुछ दूर खड़ी हुई थी और कह रही तब मैंने उन्हें दोबारा देखा। I looked again, I looked at her again, मैंने उन्हें दोबारा देखा और उस समय उनका चेहरा कैसा लग रहा था, wan pale as late winters moon. अब वो पेल मतलब पीला सा रंग, अब पीला कोई बीमारी की वजह से पीला नहीं था आंटी का रंग जो उनकी मदर थी, क्योंकि वो बूढ़ी होती जा रही थी तो फेल जो, जो है कलर मतलब स्किन बहुत डल हो चुकी थी, वो जो एक जो है चेहरे का जो नूर होता है ना वो नहीं था, बुढ़ापा उनकी शक्ल पे पूरा दिख रहा था। एंड उनका शक्ल कैसी लग रही थी, बिल्कुल pale, wan as late winter moon. अब लेट विंटर मून मतलब क्या है, ये एक सिमिली है, उन्होंने अपनी माँ के चेहरे को कंपेयर करा लेट विंटर के मून से। जैसे कि सर्दियों में क्या होता है, जो मून होता है उसके सामने कोहरा आ जाता है, वो धुंधला धुंधला सा दिख रहा होता है। वहीं पे गर्मियों का जो चांद होता है ऐसा चमक रख रहा होता है, बिल्कुल ऐसे चमकता है जोर की, ठीक है, जैसे बहुत बड़ा बल्ब जला दिया हो। और वहीं पर जो विंटर का मून होता है, कभी उसके आगे बादल आते हैं, कभी कोहरा आता है, तो वो बुझा बुझा सा दिख रहा होता है। तो उनकी माँ का चेहरा उन्हें फिर से जब वो देखती है तो वो वान लगता है, पेल लगता है, और इसलिए वो उसको जो है लेट विंटर के मून से कंपेयर करती है। और साथ ही के साथ में विंटर ना हमेशा डेथ को सिंबलाइज करता है। अगर आप जो है लिटरेचर में देखोगे, क्योंकि विंटर में क्या होता है, पेड़ के पत्ते झड़ जाते हैं, स्प्रिंग क्या दिखाता है, स्प्रिंग दिखाता है लाइफ, नए पत्ते आ जाते हैं। तो विंटर में देखा है ना सारे पत्ते झड़ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं वो डेथ के और ओल्ड एज के जो है इमेजेस आपको दिखाई जानी है इस पोएम के थ्रू। और जैसे ही वो देखती है कि हाँ मेरी माँ का चेहरा तो बहुत ज़्यादा डल लग रहा है, तो she she felt that old familiar ache, my childhood fear. और जैसे ही उन्होंने देखा अपनी माँ को दोबारा, तो उनके मन में क्या आया, उन्हें बहुत डर सा महसूस हुआ। वही डर जो उनको बहुत फेमिलियर था, बचपन में भी उन्होंने वो डर जो है सहा था। कौन सा जो डर है, जैसे हम स्कूल जाते थे तो जाना नहीं चाहते थे, कहीं भी जाना होता तो मम्मी को छोड़ के नहीं जाएंगे, मम्मी के तो साथ में रहेंगे, तो वही डर उनको दोबारा आता है। तो रीड करते हैं इस लाइन को। But after the airport security check, standing a few yards away, I looked again at her wan pale, wan pale as late winter's moon and felt that old familiar ache. तो उन्हें क्या वही दर्द महसूस हुआ। My childhood fear. तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा चाइल्डहुड फियर क्या है, तो माँ से सेपरेशन होने का जो फियर था उनका, वो उनको वापस आता है। But all I said was see you soon amma, and all I did was smile smile and smile. तो उन्होंने कुछ करा नहीं उस समय पे, अब वो अपनी मदर को बोल के ये कहे कि, कि मुझे डर लग रहा है, उनको परेशान नहीं करी जाती थी, तो इसलिए वो एक होप के साथ जो है, एक नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने उन्हें बाय नहीं करा, एक होप के साथ उन्हें बाय करती हुई जाती हैं वो, और क्या कहती हैं, सी you soon अम्मा, और उन्हें देख के हंसती रहती हैं, हंसती रहती हैं और हंसती रहती हैं। तो here you can see, but all I said was see you soon अम्मा, कि मैं आपसे जल्द मिलूंगी, और हंसती रहती है। और यहाँ अपनी हंसी में वो अपना दर्द और अपनी जो है दुख और अपना जो डर है ना वो छुपा रही थी। तो विद this ये पोएम आपकी कंप्लीट होती है। ये रहे आपके सेकंड स्टैंजा के जो है पूरे वर्ड मीनिंग। तो वन मतलब होता है कलरलेस, बिल्कुल पेल हो गया, पीला सा, और एक मतलब क्या होता है, कोई पेन आपको हल्का सा हो रहा है, जैसे पेट में दर्द को कहते हैं ना स्टमक एक। So with this let's read our next poem जिसका नाम है Keeping Quiet. पढ़ते हैं अपनी सेकंड पोएम जिसका नाम है Keeping Quiet. इसको लिखा है पैब्लो नेरुदा ने, और यहाँ पे वो हमारे को इस पोएम के थ्रू एक मैसेज दे रहे हैं अपनी लाइफ में इंट्रोस्पेक्शन करने का। इंट्रोस्पेक्शन मतलब होता है बैठ के अपने आप पर ध्यान देना और अपनी गलतियों को समझना। एक तरीके से आप अपने को खुद को जानते हो इंट्रोस्पेक्ट करके। तो वो आज इस पोएम में आपको कहेंगे और पूरे अर्थ को कह रहे हैं, ह्यूमन काइंड को कह रहे हैं, सब लोगों को कह रहे हैं कि एक दिन जरा बारह सेकंड तक चुप होकर देखो। पूरे अर्थ के सब लोग जो है ना बारह सेकंड तक पूरी दुनिया चुप हो जाओ और एक टाइप की मेडिटेशन करो। और इस बारह सेकंड में क्या-क्या चेंजेस अर्थ पे देखे जाएंगे वो उन्होंने बताए हैं, और वो माहौल जो होगा वो कितना शांति भरा होगा, कितना ब्यूटीफुल होगा, एक ऐसा जो है वाइब होगी जो हमने कभी जो है महसूस की ही नहीं होगी। सोचो पूरी दुनिया में सारी गाड़ियां बंद हो गई, सारी मशीनें बंद हो गई, सबने जो है कोई भी काम करना बंद कर दिया है, बट बारह सेकंड के लिए चुप होकर जो है मेडिटेट कर रहे हैं, एक तरीके से अपनी गलतियां पहचान रहे हैं, तो क्या वो एक अलग एटमॉस्फेयर होगा, वो बता रहे हैं इस पोएम के थ्रू जिसका नाम है Keeping Quiet. तो चलो पढ़ते हैं अपनी इस पोएम को। Now we will count to twelve and we will all keep still.
तो सबसे पहले वो कहते हैं कि हम काउंट करेंगे ट्वेल्व तक और हम रहेंगे बिल्कुल चुप और बिल्कुल स्टिल। अब यहाँ पे ट्वेल्व ही क्यों कह रहे हैं, फिफ्टीन क्यों नहीं कह रहे, टेन क्यों नहीं कह रहे? बिकॉज ट्वेल्व जो है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर माना जाता है, बिकॉज बारह घंटे होते हैं, देखो हमारे बारह महीने होते हैं, बारह ही ज़ोडिएक साइंस होते हैं, तो एक यूनिटी टाइप का जो है ये एक सिंबल होता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि let's keep quiet for twelve seconds, यानी कि हम काउंट करते हैं ट्वेल्व तक, ट्वेल्व सेकेंड्स हो जाएंगे, इतनी देर के लिए हम बिल्कुल चुप रहते हैं, हम बिल्कुल जो है स्टिल रहते हैं। For once on the face of the earth, let's not speak in any language. Let's stop for one second and not move our arms so much. तो वो कह रहे हैं कि एक बार ही सही, इस दुनिया में एक बार ही सही, हम जो है कुछ देर के लिए किसी भी भाषा में नहीं बोलते, किसी लैंग्वेज में नहीं बोलते हैं। एंड लैंग्वेज से वो यहाँ शो कर रहे हैं डिफरेंसेस। देखो जब हम लैंग्वेज बोलते हैं ना तब पता चलता है कि हम सब अलग अलग हैं। मैं हिंदी बोल रही हूँ, कोई english बोलेगा, कोई फ्रेंच बोलेगा, कोई चाइनीज़ बोलेगा, कोई जर्मन बोलेगा, ठीक है। और वहाँ से डिफरेंसेस, कोई गुजराती बोलेगा, कोई पंजाब, थोड़े थोड़े डिफरेंसेस लोगों में बढ़ने शुरू हो जाते हैं कि हमारा तो ये तौर तरीका है, हम तो यहाँ के हैं, हम तो वहाँ के हैं। जैसे जैसे लैंग्वेज इंसान बोलता है वैसे वैसे डिफरेंसेस बढ़ते रहते हैं। कई जगह पे उस डिफरेंसेस से प्यार होता है, कई जगह पे नफरत बढ़ती रहती है। तो वो कह रहे हैं कि एक बार को, वरना क्या है, हमें तो सबने गॉड ने तो एक जैसा ही बनाया ना, दो हाथ दो पैर दो कान, ठीक है। तो ये चीज़ वो दिखा रहे हैं कि हर एक ह्यूमन बीइंग सेम है, बट ये जो हम लैंग्वेज बोल रहे हैं, किसी को english बहुत अच्छी बोल रहा तो हाँ तो ये तो बहुत बढ़िया हो गया, किसी को english बोलनी नहीं आती है तो उसे कई बार दिखाया जाता है दैट अरे आपको तो english बोलनी नहीं आती। तो ये जो डिफरेंसेस हैं इन सबको एलिमिनेट कर दो, तुम थोड़ी देर के लिए चुप हो जाओ, ये कहते हैं वो सबको। Let's stop for one second and not move our arms so much. और वो क्या कह रहे हैं, अपने आर्म्स को मूव मत करो। अब यहाँ पे आर्म्स का मतलब ये भी है कि कुछ काम मत करो, चलो बारह सेकंड तक। और दूसरा आर्म्स है वो गोली बंदूकें जो वहाँ बैटल ग्राउंड पे चल रही होती हैं, जो चल रही होती हैं वहाँ पे, जब वहाँ से जो है सोल्जर्स अपनी जो है लाइफ जो है गिव अप कर देते हैं कंट्रीज़ के लिए, कंट्री को बचाने के लिए जो वॉर हो रहे होते हैं, तो वो कह रहे हैं लेट्स मूव आवर आर्म्स, अपनी आर्म्स को भी हम मूव करना बंद कर देते हैं, यानी कि जो ये एम्यूनिशन, जो गोली बंदूकें चल रही हैं, वॉर्स को भी रोक दो कुछ समय के लिए, ये जितनी जंग हो रही हैं उनको भी रोक दो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग ऐसा कर देंगे कि हम चुप रहेंगे, कोई भाषा नहीं बोलेंगे, वॉर रोक देंगे और काम करना बंद कर देंगे बारह सेकंड के लिए, it would be an exotic moment. ये मोमेंट कैसा होगा? एग्जॉटिक। कभी कभी हमारी लाइफ को कोई एक ऐसा मोमेंट होता है जो हम हमेशा याद रखते हैं, मतलब कुछ और चीज़ उसको कंपेयर कर ही नहीं सकती। तो वो कह रहे हैं वो एक वैसा मोमेंट होगा एग्जॉटिक, जहाँ पे आप अलग ही टाइप की जो खुशी है, अलग ही टाइप की एनर्जी अपने अंदर महसूस करोगे और शांति महसूस करोगे। Without rush, without engines, we all would be together in a sudden strange. Without rush मतलब ये भाग दौड़ी, सुबह उठ के ऑफिस जाना है, बिजनेस पे जाना है, शॉप पे जाना है, पढ़ाई करने के लिए स्कूल जाना है, घर आना है, ये जो भाग दौड़ बड़ी ज़िंदगी है, ऐसा नहीं सिर्फ बड़े लोगों की है, आप बच्चों की भी ज़िंदगी बहुत भाग दौड़ बड़ी है, स्कूल जाना है, ट्यूशन जाना है, घर आना है, so much pressure, so much tension.
थोड़ी देर के लिए इस रश को ख़त्म करो। विदाउट इंजन्स, इंजन्स क्या, गाड़ी के इंजन, मशीनों के इंजन, उससे हम क्या करते हैं, हम पूरे इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचा देते हैं। तो कुछ देर के लिए जो है खुद को भी नुकसान पहुंचाना बंद कर दो और इंजन्स को भी बंद कर दो। तो उन्होंने क्या कहा, विदाउट रश विदाउट इंजन्स। तो वो एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये माहौल कैसा होने वाला है, ठीक है। तो हम कौन सी लाइन पे थे, ये रहा, without rush without engines we would all be together. और हम अर्थ के सभी लोग तब सब इकट्ठे होंगे इन अ सडन स्ट्रेंज। यहाँ पे वो कह रहे हैं कि आप खुद से अपनी मर्जी से बारह सेकंड तक जब चुप रहोगे तो वो बिल्कुल एक सडन स्ट्रेंजनेस होगी, एक ऐसा माहौल होगा जो आपने कभी एक्सपीरियंस नहीं करा होगा। और क्या होगा इस जो है सडन स्ट्रेंजनेस के माहौल में जब हम बारह सेकंड तक कुछ नहीं करेंगे, उसमें fisherman in the cold sea would not harm whales. अब क्या होगा इससे, जो फिशरमैन है वो कह रहे हैं नेचर, इसका क्या इफेक्ट होगा जब हम बारह सेकंड तक चुप रहेंगे, शांत रहेंगे, तो उससे जो नेचर को, जो हमारी अर्थ को हम इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं वो होना बंद हो जाएगा। जो फिशरमैन है हंट करते रहते हैं वेल्स को, फिशेस को, वो उन्हें हंट नहीं करेंगे, तो थोड़ा बहुत हमारे अर्थ को नुकसान कम होगा। And the man gathering salt would look at his hurt hands. Man gathering salt मतलब वो लोग जो समुद्र के किनारे नमक इकट्ठा करते हैं, तो नमक इकट्ठा करने से उनके हाथ खुद के गल जाते हैं, उस पर स्कार्स हो जाते हैं, स्क्रैचेस हो जाते हैं। तो अब जब वो बारह सेकंड के लिए रुकेंगे तो वो कम से कम अपने हाथों को देख के सोचेंगे कि हाँ हमारे हाथ कितने ख़राब हो गए हैं, वो अपने हाथों पर ध्यान देंगे। और यहाँ इसका मतलब है कि कई बार हम अपनी लाइफ में जो है लग चले रहते हैं, चलते रहते हैं, we are doing this, we are doing that, पैसा कमाने के लिए, एजुकेशन के लिए, we are doing everything, but हम अपने ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, अपनी मेंटल हेल्थ पर ध्यान नहीं देते, कभी कभी तो फिजिकल हेल्थ पर भी ध्यान नहीं देते हैं कि खुद की इतनी परवाह कर रहे हैं, अपनी बॉडी की, अपने माइंड की परवाह नहीं कर रहे हैं, और जो है लगे पड़े हैं बस पैसा कमाने के लिए और जो है बाकी चीज़ों को, ये मटीरियलिस्टिक थिंग्स को अचीव करने के लिए। तो वो कह रहे हैं थोड़ा खुद पे ध्यान दो, अर्थ को भी बचाना है और ह्यूमंस तुम्हें खुद को भी। अब ये लोग कई दिमाग से इतने परेशान हो जाते हैं, डिप्रेशन फैलता जा रहा है, तो वो कह रहे हैं जब फिशरमैन जो है अपने जो है वेल को स्टॉप करेगा नुकसान करना, और जो है मैन गैदरिंग सॉल्ट से मतलब है उनका पूरे ह्यूमन काइंड, जो ये इतना डिप्रेशन फैल रहा है, एंजाइटी हो रही है, लोगों को परेशान हो रहे हैं, तो जब वो जब सॉल्ट वाला अपने हाथ देख रहा है, मतलब उनका है कि दो तुम सब चुप हो, तुम भी अपने मेंटल हेल्थ को देखो और अपनी फिजिकल हेल्थ को देखो। Those who prepare green wars, wars with gas, wars with fire, victory with no survivors, would put on clean clothes and walk about with their brothers in the shade. तो यहाँ पे वो कह रहे हैं those who prepare green wars, वो लोग जो अर्थ को नुकसान, ग्रीन वॉर्स मतलब ग्रीन क्या होती है हमारी अर्थ, ग्रीन वॉर मतलब जो लोग हर समय अर्थ को नुकसान पहुंचा रहे हैं वो भी रुक जाएंगे। वो लोग जो gas, carbon dioxide, global warming करते जा रहे हैं वो भी रुक जाएंगे। वो लोग जो वहाँ पे एक दूसरे पे बम गोले फेंकते रहते हैं वो भी रुक जाएंगे। एंड जो है उससे क्या होगा, एक ऐसी होगी विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स। यहाँ पे उनका विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स मतलब क्या है, हम लोग वॉर लड़ते हैं, एक, एक देश जीत जाएगा वॉर में, बट देखो नुकसान तो दोनों का ही होता है ना, ऐसा तो नहीं किसी का नुकसान नहीं होता, सबने अपने किसी बेटे को खोया होगा, सबके किसी न किसी लाइफ का नुकसान होता है। तो इसलिए वो कह रहे हैं in victory with no survivors वाले वॉर को जो है कुछ देर के लिए रोक दो और सब पहनो क्लीन क्लोथ्स। क्लीन क्लोथ्स से मतलब है उनका कि आप साफ कपड़े पहनो, मतलब जितनी बुराई है, जितनी टेंशन, जितनी आपने नफरत भर रखी थी मन के अंदर जिसकी वजह से आप वॉर कर रहे थे, अब क्लीन क्लोथ्स पहन लो, उस नफरत को एंड कर दो। And walk about with their brothers. Brothers मतलब जिनसे तुम लड़ रहे थे, जिनको तुम अपना दुश्मन मान रहे थे, उनके साथ चलो। इन द शेड, शेड मतलब क्या हो गया, ट्री के शेड के अंदर चले जाओ, या एक साथ जो है शांति, व शेड में क्या मिलती है, शांति मिलती है ना। तो वो कह रहे हैं जो लड़ रहे हैं एक दूसरे पे बम फेंक रहे हैं, गोली मार रहे हैं एक दूसरे को, एक कंट्री दूसरी कंट्री से लड़ रही है, एक ग्रुप दूसरे ग्रुप से लड़ रहा है, तो वो बंद करो। अर्थ को भी नुकसान पहुंचाना बंद करो, खुद को भी नुकसान पहुंचाना बंद करो, क्लीन क्लोथ्स पहनो, यानी कि सारी नफरत भूल जाओ और भाईचारा बढ़ाओ पूरी कंट्रीज़ के बीच में, लोगों के बीच में, और इकट्ठे एक शेड के नीचे जाओ जहाँ पे तुम्हें शांति मिले। एंड डू नथिंग, और वहाँ जाके कुछ मत करो, कोई स्ट्रेटजी मत बनाओ, कोई कुछ मत करो, चुपचाप वहाँ जाके उस एग्जॉटिक मोमेंट को एक्सपीरियंस करो, ठीक है। तो यहाँ पे सारे के सारे आपको वर्ड मीनिंग दिख रहे होंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। What I want should not be confuse with total inactivity. अब वो कह रहे हैं मैं तुम्हें 12 सेकंड तक चुप होने को ले रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं तुम्हें कह रहा हूँ कुछ भी करना बंद कर दो, फैक्ट्री बंद कर दो, ये बंद कर दो, वो बंद कर दो, अपनी पढ़ाई बंद कर देना, बिजनेस बंद कर देना, ऑफिस बंद कर देना, ये नहीं कह रहा हूँ मैं। What I is saying is not total inactivity. मैं ये नहीं कह रहा हूँ काम धाम छोड़ के खाली बैठ जाओ घर पे, ये मेरा कहने का मतलब, मेरा कहने का मतलब है कि कुछ देर चुप रहो, मेडिटेट करो, अपनी गलती पहचानो, अपने आप को जो है टाइम दो थोड़ा सा, अपनी मेंटल हेल्थ को, और फिर दोबारा शुरू हो जाना अपने काम पे। तो वो ये कह रहा है what I want should not be confuse with total inactivity. Life is what it is about. कह रहे हैं ये लाइफ है, लाइफ में ये सब तो करना पड़ेगा, आपको स्कूल भी जाना पड़ेगा, कॉलेज भी जाना पड़ेगा, ऑफिस भी जाना पड़ेगा, बिजनेस भी करना पड़ेगा, फैक्ट्री में सामान भी बनेगा, तभी तो लाइफ चलेगी। कोई चीज़ बंद नहीं कर सकते हैं, बट कुछ देर रोक के गलती पहचान सकते हैं, जो गलतियां हो रही हैं उन्हें ठीक कर सकते हैं। I want no truck with death. I want no truck with death मतलब वो कह रहे हैं अगर सब कुछ बंद कर देंगे हम कि भैया ना तो हम फैक्ट्री चलाएंगे, ना हम स्कूल जाएंगे, ना हम ऑफिस जाएंगे, ना हम कुछ भी नहीं करेंगे, तो वो क्या होगा, it will be like death. ऐसा नहीं है मैं कह रहा हूँ सब बंद कर दो, घर पे खाली बैठ जाओ, नहीं, अपनी गलती पहचानो और दोबारा से स्टार्ट करो। If we were not so single minded about keeping our lives moving and for once could do nothing, perhaps a huge silence might interrupt this sadness. अब वो बता रहे हैं कि मैंने ये 12 सेकंड तक चुप होने को क्यों कहा है। वो कह रहे हैं अगर हम इतना सिंगल माइंडेड होके, हम लोग वो लोग ना बहुत ज़्यादा सिंगल माइंडेड, बहुत ज़्यादा लालची हो जाते हैं, अपना भी ध्यान नहीं करते हैं, आसपास फैमिली वालों का तो दूर की बात है, और अपने कामों में लगे रहते हैं, अपनी लाइफ में मूविंग मतलब अपने काम करते रहते हैं जो डेली बेसिस के काम होते हैं। बट अगर हम आज 12 सेकंड तक चुप रह के जो है अपने आप को समझेंगे तो उससे क्या होगा, उस ह्यूज साइलेंस से वो सैडनेस इंटरप्ट होगी। वो जो हमारे माइंड में एंजाइटी बनती है, जो डिप्रेशन कल को बन जाता है हमारी माइंड के अंदर, वो जो है उस इंटरप्ट करेगा उसको, वो चला जाएगा। जब आप बारह सेकंड तक चुप रहोगे, मेडिटेशन करोगे, तो धीरे धीरे जब मेडिटेशन करते हैं ना, माइंड काम हो जाता है, पीसफुल हो जाता है। टेंशन जो हो रही होती है वो कहता है अरे यार कि इतनी सी तो बात थी, क्यों टेंशन ले रहे थे। तो जब आप अपने आप को थोड़ा समय दोगे, थोड़ा शांत रहोगे, तो उससे क्या होगा, जैसे पढ़ते समय भी बहुत टेंशन हो रही हो तो थोड़ी देर पढ़ाई छोड़ दो, दस मिनट मोबाइल भी नहीं चलाना है, दस मिनट बैठ जाओ आराम से चेयर पे, रिलैक्स करो, वो दस मिनट बाद देखना क्या बढ़िया पढ़ाई होगी। तो वो यही कह रहे हैं कि दस मिनट बारह सेकंड, उन्होंने कहा दस मिनट भी नहीं कहा, बारह सेकंड शांत रहो और फिर देखना वो जो सैडनेस, जो इमोशंस तुम्हारे अंदर कभी कभी भरे रहते हैं वो सब निकल जाएंगे। ठीक है, तो वो यही कहा उन्होंने, Perhaps a huge silence might interrupt this sadness of never understanding ourselves and of threatening ourselves with death. ये उन लोगों की बात कर रहे हैं जो डिप्रेशन में चले जाते हैं, then they do often they end up doing suicides. तो वो उनके लिए कह रहे हैं कि अगर आप मेडिटेट करोगे, अगर आप अपने आप को समझोगे, अपने आप को टाइम दोगे, तो उससे जो है जो आपकी खुद की लाइफ को जो आप थ्रेट कर सकते हो उसका भी जो है खतरा चला जाएगा एंड आप खुद को अच्छे से समझ पाओगे और वो जो सैडनेस, वो जो चिंता आपकी एंजाइटी आपके माइंड के अंदर है वो सब चली जाएगी।
Perhaps
The earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive. अब वो कह रहे हैं अर्थ से सीखो, ये सिर्फ मैं तुम्हें करने को नहीं कह रहा हूँ, अर्थ भी ऐसे ही करता है। जब, जब हमें लगता है अर्थ पे सब कुछ डेड हो गया तो अभी सब कुछ अलाइव हो जाता है। यहाँ वो कह रहे हैं विंटर और स्प्रिंग के बीच में जो चेंज आता है, जैसी सर्दियाँ आती हैं पेड़ पत्ते खाली हो जाते हैं, ऐसा हो जाता है बिल्कुल ठंड, आप, आपको पेड़ों पे एक पत्ता नहीं दिखेगा, कहीं पे कोई लाइफ नहीं दिखती है। बट क्या हमेशा ऐसे ही रहता है? नहीं, तभी थोड़े देर महीनों बाद सीज़न चेंज हो जाता है, स्प्रिंग आ जाता है, इधर चिड़िया उधर चिड़िया, ये पेड़ पौधे, ये वो तितली घूम रही हैं, फिर से लाइफ हो जाती है। तो अर्थ अपने आप को टाइम देता है शांत होने का, ठीक है भाई अभी शांत होने का समय, सर्दी आ गई, और फिर दोबारा जो है रिजुवनेट हो जाता है। तो वो कहते हैं तुम भी ऐसा ही करो, शांत हो, गलती पहचानो, अपने आप को समय दो एंड then start again. ठीक है, तो वो उन्होंने कहा कि भाई अब तुम ये चीज़ अर्थ से सीखो। अब लास्ट में वो कहते हैं now I will count up to twelve and you keep quiet and I will go. अब वो हमें उस मेडिटेशन से बाहर ला रहे हैं। देखो कोई भी मेडिटेशन जहाँ से स्टार्ट करती है वहीं से एंड करनी होती है। तो वो कह रहे हैं अब मैं फिर से काउंट करूँगा ट्वेल्व तक एंड you keep quiet, अभी चुप ही रहो, मैं चलता हूँ, और अपनी उस मेडिटेशन स्टेट से बाहर आ जाओ and now let's do your work. तो वो हमें पहले उन्होंने मैं उन्होंने हमें बारह सेकंड तक मेडिटेशन करने के लिए कहा और फिर उस लूप में से बाहर निकाल के ले आए हैं कि अब तुमने इस बारह सेकंड में जब तुम चुप हुए हो अपनी बहुत गलती भी पहचानी होगी, क्या गलत कर रहे हो, आगे फ्यूचर में क्या करना चाहिए उसके बारे में भी कुछ आइडिया मिल गया होगा और मन बहुत शांत हो गया होगा, दिल बहुत शांत हो गया होगा, एक अच्छी सी खुशी तुम्हारे अंदर होगी। अब ऐसे मोड पे जो भी काम आगे करोगे वो बढ़िया ही होगा। तो अब मैं चलता हूँ, तुम चुप रहो, अभी मैं चलता हूँ and then start your life once again. ठीक है, तो विद this ये पोएम कंप्लीट होती है। अब हम पढ़ेंगे अपनी अगली पोएम जिसका नाम है A Thing of Beauty.
पढ़ते हैं अगली पोएम जिसका नाम है A Thing of Beauty, जिसको लिखा है जॉन कीट्स ने।
एक बहुत ही ब्यूटीफुल पोम है, इसको ना पेचीदा मत करना कि तुम ब्यूटी को लगाओ कि ब्यूटी मतलब ये, ब्यूटी मतलब वो। जो पोएट ने कहा है ना वही बताती हूँ बस। पोएट ने कहा है कि दुनिया की सबसे सुंदर चीज़, थिंग ऑफ ब्यूटी, जब भी तुम परेशान हो तुम्हें उस परेशानी में से बाहर निकाल के लाएगी वो ब्यूटी है। क्या है वो ब्यूटी? हमारा नेचर। वो कहते हैं नेचर में ऐसी ताकत है कि तुम कितने परेशान हो वो तुम्हें जो है एक पीस प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और रोज़ जो तुम अपनी लाइफ जी रहे हो इतने अच्छे से, जो रोज़ तुम मोटिवेट होके अगला दिन जीने के लिए जो है निकल पड़ते हो, वो सब है इस नेचर की ब्यूटी की वजह से। तो आज वो तारीफ करेंगे आपके सामने नेचर की, और उसके बाद वो ब्यूटी बताएंगे किसके अंदर ब्यूटी बताएंगे, उन शहीदों की जो है, अ, के अंदर जो, जो है अभी कभी अपनी कंट्री को बचाने के लिए कभी किसी रीज़न से जो लोग शहीद हो जाते हैं, या वो लोग जो अपनी लाइफ में कुछ बहुत बड़ा काम करके जो है जब उनकी डेथ होती है और सालों तक लोग उनको जानते हैं, जो अमर हो जाते हैं अपनी डेथ के बाद में, वो लोग हैं थिंग ऑफ ब्यूटी हमारे इस अर्थ पे। तो दो थिंग ऑफ ब्यूटी उन्होंने हमें इस पोम में बताई है। एक है माइटी डेड, यानी कि वो लोग जो शहीद हुए या फिर वो लोग जो दुनिया के लिए कुछ ऐसा करके गए हैं कि हम हमेशा उन्हें याद रखते हैं, वो है थिंग ऑफ ब्यूटी। और दूसरा हमारा नेचर है thing of beauty. So let's study वो क्या बता रहे हैं हमें कि ब्यूटी क्या चीज़ होती है। ब्यूटी जो है आप किस चीज़ को ब्यूटी कह सकते हो। ये सब सुंदर चेहरा ही ब्यूटी नहीं होती है, ब्यूटी का रियल मीनिंग पता चलेगा तुम्हें इस पोएम से। चलो पढ़ते हैं। A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases. यानी कि वो कह रहे हैं जो ब्यूटीफुल चीज़ें होती हैं वो जॉय देती है फॉरएवर वाला, यानी कि वो ऐसी नहीं एक दिन की खुशी और अगले दिन भैया लड़ाई हो रही है, टेंशन हो रही है, ये नहीं है थिंग ऑफ ब्यूटी। नहीं, थिंग ऑफ ब्यूटी हमेशा का जॉय प्रोवाइड करती है। कुछ लोगों को जिनको बारिश पसंद होती है ना, देखना बारिश जब भी आती है ना ऐसा लगता है कि यार मज़े आ गए, इतना अच्छा सा फीलिंग होती है। वो क्या है? वो नेचर है। जो लोगों को पहाड़ पसंद होते हैं वो पहाड़ पे जाते हैं, उन्हें वैसे ही खुशी हर बार उस पहाड़ पे जाके मिलती है। क्यों? क्योंकि वो नेचर है। नेचर से तुम बोर नहीं हो सकते हो, इंसानों से बोर हो जाओगे बट नेचर से कभी बोर नहीं हो सकते हो। तो इसलिए वो कह रहे हैं thing of beauty is a joy forever, its loveliness, उसका प्यार, उसके लिए उसकी जो चमक है वो हमेशा बढ़ेगी। It will never pass into nothingness, वो कभी भी नथिंगनेस में नहीं जाएगी। कैसे कैसे कोई कपल होते हैं ना, पहले बहुत प्यार करते हैं, धीरे धीरे दोनों एक दूसरे से नफरत करने लगेंगे या एक का प्यार कम हो जाएगा। कह रहे हैं यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। It will never pass into nothing. अगर तुम नेचर से प्यार कर रहे हो तो तुम्हारी साइड से भी वो प्यार कभी कम नहीं होगा, और नेचर तो हमेशा ही हमें प्यार करती है। But it will keep a bower quiet for us. अब बावर क्या होता है गाइस? बावर होता है ट्री का शेड। ट्री के शेड को कहते हैं बावर। अब ट्री के शेड में क्या मिलती है? शांति। तो वो कह रहे हैं थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है, यानी कि नेचर क्या है हमारा। अगर आप नेचर से कनेक्टेड रह रहे हो, जैसे रोज शाम को समझ लो तुम पार्क में वॉक करने ही चाहते हो, अपने आप को टाइम देने, हवा खाने, जो है घास पे चलने, तो अगर तुम नेचर से किसी भी रूप में अगर कनेक्टेड हो तो it will keep a bower for you. Bower मतलब जैसे ट्री के शेड में जाके, जो गर्मी में अगर आप ट्री के शेड के नीचे चलते हो, है सही है भैया धूप से बच गए, शांति मिलती है ना, तो वो शांति तुम्हें मिलेगी उस थिंग ऑफ ब्यूटी से।
And a sleep full of sweet dreams. और Thing of Beauty तुम्हें क्या देगी? ऐसी स्वीट ड्रीम्स वाली जो है स्लीप देगी। ये नहीं कि तुम्हें रात को नींद ही नहीं आ रही है, टेंशन नहीं हो रही है, नहीं। If you will be connected to nature तो रात की नींद बहुत बढ़िया होगी, अच्छे अच्छे सपने आएंगे। और क्या होगा? हेल्थ देगी तुम्हें, health, you will always remain healthy and quiet breathing, यानी कि सांस नहीं चढ़ेगी तुम्हारी, तुम्हें बीपी नहीं होगा, तुम्हें टेंशन होती है, एंजाइटी होती है तो सांस नहीं आती ना, तेज़ हो जाती है सांसें, धड़कन तेज़ हो जाती है, वो सब नहीं होगा। तुम रिलैक्स रहोगे, तुम हैप्पी रहोगे और तुम्हारे जो है हेल्दी रहोगे, रात को बढ़िया नींद आएगी if you will be connected with Thing of Beauty. और यहाँ पे Thing of Beauty क्या है? हमारा ब्यूटीफुल नेचर। चलो आगे पढ़ते हैं सेकंड स्टैंजा, ये रहे इसके वर्ड मीनिंग्स। ओके, चलो आगे पढ़ते हैं। वर्ड मीनिंग मैं पिन भी कर दूंगी कमेंट्स में। Therefore on every morrow we are wreathing a flowery band to bind us to the earth. अब वो कह रहे हैं therefore every morrow, morrow से मतलब उनका क्या है? नेक्स्ट डे, इसलिए हर अगले दिन। रेथ मतलब होता है, अ, किसी चीज़ को, जैसे मैंने तुम्हें एक, एक वायर दे दी या मैंने तुम्हें एक जो है कुछ एक धागा दे दिया और तुम्हें कहा उसे मोड़ के तुम उसे जो है रेथ करो। रेथ मतलब क्या हुआ? उसको कुछ बनाओ, ठीक है, कर्ल करो उसको, या कोई माला बना, ब्रेसलेट के लिए एक धागा दे दिया, इसको जो है ब्रेसलेट टाइप में कन्वर्ट करो, तो you are wreathing a flowery band to bind us to earth in spite of despondence. यानी कि वो कह रहे हैं Thing of Beauty क्या करती है हमारे को? Thing of Beauty हमारे को ना एक होप देती है कि हाँ भाई अगला दिन हमें कंटिन्यू करना है। Thing of Beauty तुम्हारी ब्यूटीफुल मेमोरीज भी है। यहाँ पे अब वो Thing of Beauty second stanza में क्या कहते हैं, जो है नेचर के साथ में हमारी ब्यूटीफुल मेमोरीज़ को भी, कि जो हमारी ब्यूटीफुल मेमोरीज़ होती है ना, हम रोज़ सुबह उठते हैं तो आगे का दिन किसके सहारे कंटिन्यू करते हैं, जो हमारी ब्यूटीफुल मेमोरीज़ होती है। तो इसलिए एवरी मॉरो जब हम उठते हैं, यानी कि अगला दिन जो भी सुबह अगला दिन हमारा होता है, हम उठते हैं तो पता है हमें हम किसके सहारे उठते हैं, हम उस माला के सहारे उठते हैं, उस बैंड के सहारे उठते हैं जो हमारी गुड मेमोरीज़ का है। हमारी लाइफ में कुछ बैड मेमोरीज़ होती हैं, देखो बैड मेमोरी होती है ना वो चली जाती है, एक आध दिन तक याद रहेगी, दो महीने तीन महीने तक याद रहेगी, थोड़े समय बाद बैड मेमोरीज हमारे ना सबकॉन्शियस माइंड में चली जाती है। जो गुड मेमोरीज होती है वो हमेशा हमारे को याद रहती है। तो वो कह रहे हैं वही गुड मेमोरीज है, उसके बेसिस पे आप अपना अगला दिन कंटिन्यू कर पाते हो, क्योंकि बुरी चीज़ों को सोचते रहोगे तो अगला दिन कंटिन्यू करने की हिम्मत ही नहीं बचेगी। तो इसलिए वो कहते हैं therefore on every morrow we are wreathing, wreathing मतलब होता है माला बनाना, flowery band to bind us to the earth. Earth पे रहने की मन ही क्यों करेगा जब अच्छी यादों को याद करोगे, अच्छी चीज़ों को याद करोगे। इसलिए वो कह रहे हैं कि रोज़ सुबह उठ के अच्छी चीज़ों की एक माला बनाओ, बुरी बुरी बातें मत, अरे यार आज फिर आज फिर ये जाना है, अच्छी बातें सोचो रोज़ सुबह उठ के और देखना तुम्हारा दिन कितना बढ़िया जाएगा।
जाना है।
इन स्पाइट ऑफ डिस्पॉन्डेंस, कितनी डिस्पॉन्डेंस, डिस्पॉन्डेंस मतलब दुख भरी चीज़ें तुम्हारी लाइफ में हो, रोज़ सुबह उठ के एक फ्लावरी बैंड बनाओ। अब वो ये नहीं कह रहे नेचर में जाके फूल तोड़ के माला बनाओ, नहीं, वो कह रहे हैं अपनी गुड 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 मेमोरीज का एक माला बनाओ, उसको याद करो और फिर दिन को कंटिन्यू करो।
In spite of despondence. चलो इसको पूरा रीड करते हैं। Therefore on every morrow we are wreathing a flowery band to bind us to the earth in spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures of the gloomy days of all the unhealthy and over darkened ways. तो यहाँ पे वो कह रहे हैं क्या चीज़ कि लाइफ कितनी दुख भरी हो चुकी है, हमारी लाइफ कैसी हो चुकी है, डिस्पॉन्डेंस से भरी है। Inhuman dearth of noble natures, इसका मतलब है आजकल दुनिया में लोग कैसे हो चुके हैं, लोगों में प्यार ही नहीं बचा, इंसानियत बची ही नहीं है, दूसरे को दुख पहुँचा के मज़ा आता है, बहुत ग्लूमी डेज हो चुके हैं, अनहेल्दी और ओवर डार्क एंड वेज है। कभी कभी हमें समझ में ही नहीं आता लाइफ में आगे क्या करें, सब कुछ डार्क लगता है, ऐसा लगता है यार क्या ही हो पाएगा, मुझे तो अपना फ्यूचर ही नहीं दिख रहा है। अनहेल्दी वेज मतलब क्या हुआ, रास्ता अनहेल्दी थोड़ी होता है, बट हमें लगता है कि आगे हमारी लाइफ में क्या होगा, सब कुछ डार्क डार्क लगता है, कोई हमारा साथ देने वाला नहीं है, सब हमारा बुरा सोच रहे हैं। इन स्पाइट ऑफ तुम्हें रोज़ ऐसा लग रहा हो, रोज़ सुबह उठ के अच्छी यादों को याद करो and then continue your day. वो ये कह रहे हैं we made for our searching, yes in spite of all some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. तो वो यही कह रहे हैं हमारे को कि ये in spite of all the bad things in the world, एक तुम्हारी गुड मेमोरीज और दूसरा नेचर ही है जो तुम्हें जो है एक अच्छा दिन कंटिन्यू करने के लिए, एक अच्छी लाइफ जीने के लिए मोटिवेट कर सकता है। तो चाहे तुम्हें कितना बुरा फील हो रहा हो, चाहे तुम्हें लग रहा हो अरे मेरा कुछ नहीं होगा, तुम्हें फ्यूचर बहुत डार्क दिख रहा हो, अपनी गुड मेमोरीज को याद करो और नेचर से कनेक्टेड रहो, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये वर्ड मीनिंग ज़रूर देख लेते हैं हम इसके। डर्थ मतलब होता है किसी चीज़ का लैक होना, ओवर डार्केंड मतलब बहुत ही ज़्यादा अंधेरा, और पाल मतलब होता है डार्कनेस, दर्द, दुख। ठीक है, तो वो कह रहे हैं कोई भी ब्यूटीफुल चीज़ को अगर तुम सहारा बनाओगे अपना, चाहे वो नेचर हो या अच्छी अपनी यादों को, तो तुम्हारे को कितने भी चीज़ें डिफिकल्ट लग रही हो, it will be very easy. ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं।
अब वो हमें
बताएंगे दैट कौन सी है वो ब्यूटीफुल चीज़ें जिनका तुम सहारा ले सकते हो। एक तो गुड मेमोरीज मैंने बता दी, उसके अलावा नेचर की वो कौन सी ब्यूटीफुल चीज़ें हैं जिनको तुम अपने जो है कनेक्टेड जिनसे रहोगे तो तुम्हारी लाइफ बहुत अच्छी होगी। जैसे कि वो कहते हैं सच एज द सन. तो ये मेरा क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ये लर्न कर लो जो जो थिंग ऑफ ब्यूटी हमें पोइट ने बताई है। तो पोइट कहते हैं such as the sun, moon, trees old and young, sprouting a shady boon. तो ये क्या है, वो कह रहे हैं ये क्या है, ये थिंग ऑफ ब्यूटी है। For simple sheep and such are daffodils, यानी कि जो शेडी बून होता है ना, वो जो फॉरेस्ट हो गया या फिर जो पेड़ के नीचे की छाया हो गई, जो शीप जाती हैं जहाँ पे, शीप वहाँ पे जाके अपना खाना खाएंगी, ये सब नेचर की चीज़ें क्या है, ये सब ब्यूटी है। डैफोडिल्स एक फ्लावर होता है, ये देखो ऐसा सा, with green world they live in, daffodil जो अपने जंगल में रहते हैं। क्लियर रिल्स, रिल्स क्या होते हैं, पानी, ये देखो कहीं से पानी ऐसे यूँ निकल के जा रहा हो, ये देखो ये होती है rills, these are the rills. कहीं पे किसी तुम कोई जंगल में जा रहे होते हैं, वो हम शोज देखते हैं, रिल आ जाती है, इंसान कितना खुश होता है, अरे पानी पीने को मिल गया। जानवरों के लिए कितना ज़रूरी है रिल। तो क्लियर रिल्स, पहाड़, पेड़, ये सब है थिंग ऑफ ब्यूटी। बट पहाड़ पेड़ मत लिखना, जो जो है हमें बताया है हमारे जो है पोइट ने, वही हम लिखेंगे। तो उन्होंने कौन कौन से कहा है, सन, The moon, trees old and young sprouting a shady boon. तो पहला क्या कहा, सन है, मून है, और ट्रीज ओल्ड हो या यंग हो, जो शेडी बून करते हैं, एक शेड प्रोवाइड करते हैं जहाँ पे धूप से बचने के लिए लोग जा सकते हैं, ठंडा ठंडा एहसास मिलेगा, वो है thing of beauty. For simple sheep, किसके लिए, वो शीप के लिए कह रहे हैं, शीप के लिए भी जो है, अ, अगर शेडी बून में वो जाते हैं तो वो क्या है, एक थिंग ऑफ ब्यूटी है, ये है thing of beauty. And such are the daffodils with green world they live in. Next thing of beauty उन्होंने क्या बताया, डैफोडिल जो ऐसा सा एक फूल होता है वो है थिंग ऑफ ब्यूटी अपने ग्रीन वर्ल्ड में जब वो होता है, यानी कि घर में नहीं लगा हुआ, जो फॉरेस्ट का डैफोडिल होता है वो है thing of beauty. And clear rills that for themselves a cooling covert make. Clear rills क्या होती है, ठंडा ठंडे पानी की लहरें, कहीं से भी फॉरेस्ट के बीच में से ना एक रिवर का ना एक लहर निकल के आ जाती है, उसको वो कह रहे हैं रिल्स, जो बिल्कुल एक कूलिंग कवर्ट बनाती है। एक ठंडा सा जो है, गर्मी होगी तो आसपास में से वो रिवर जा रही होगी तो वहाँ ठंडा सा हो जाएगा, बहुत गर्मी नहीं होगी वहाँ पे। किसी को प्यास लग रही है तो वहाँ जाके पानी पी लेगा, चाहे जानवर हो चाहे इंसान हो, और वो कूल हो जाएगा। तो वो कह रहे हैं वो है थिंग ऑफ ब्यूटी, जो हमें गर्मी के मौसम में और जब प्यास लग रही हो वो हमारी प्यास बुझा दे, वो ब्यूटीफुल सा रिल को देख कर ही ना, उस वाटर बॉडी को देख कर ही इंसान को खुशी हो जाती है, तो वो है थिंग ऑफ ब्यूटी। एंड जो है नेक्स्ट चीज़ वो क्या कहते हैं, क्या है thing of beauty, the mid forest break rich with sprinkling of fair musk rose bloom. Rich mid forest break यानी कि जंगल के बीचम बीच में जहाँ पे मस्क रोज, मस्क ना रोज के ना बहुत सारे परफ्यूम्स भी आते हैं, तो वो जो है जंगल के बीचों बीच अगर तुम चले जाओ और वहाँ पे जो वो खुशबू हो रखी होती है स्प्रिंकल मस्क रोज की, वो है थिंग ऑफ ब्यूटी। तो ये पांच छह थिंग ऑफ ब्यूटी हमें पोएट इस पोम में बताई है। पहले नेचर वाली, अब नेक्स्ट थिंग ऑफ ब्यूटी वो हमें क्या बताते हैं वो जानते हैं। तो यहाँ पे थिंग ऑफ ब्यूटी पढ़ ली, सन है, मून है, ट्रीज है, डैफोडिल्स है, क्लियर रिल्स है और मस्क रोज वाली खुशबू है थिंग ऑफ ब्यूटी। नेक्स्ट वो बताते थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है, and such too is the grandeur of dooms and we have imagine for the mighty dead. Next क्या है thing of beauty, mighty dead. वो लोग जो मरे, जब वो मरे तो वो जो है उनको आज तक याद करा जाता है। वी रिस्पेक्ट देम, ग्रैंड्योर। जैसे कोई शहीद होते हैं ना जो लोग, उनको कभी भी भूला नहीं जाता है, वैसे ही वो लोग जिन्होंने कोई बड़े बड़े इन्वेंशंस करे, हमारी जो है सहूलियत के लिए, हमारी लाइफ को बढ़िया बनाने के लिए कोई अलग अलग चीज़ें बनाई, उन लोगों को, जैसे हमारे फ्रीडम फाइटर्स हो गए जिन्होंने हमारे लिए आज़ादी की लड़ाई लड़ी, वो कौन है, उनकी तो डेथ में भी ब्यूटी है, दैट इज़ ब्यूटी। तो वो लोगों को कह रहे हैं वो कि नेक्स्ट थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है, जो है माइटी डेड। जो लोग जब मरे भी तो लाइफ में कुछ ऐसा करके मरे हैं कि उनको आज तक याद करा जाता है, those people are the thing of beauty. तो ग्रैंड्योर मतलब क्या होता है, अच्छी क्वालिटीज़ होने वाला। डूम मतलब होता है फेट या फिर डेस्टिनीज, यानी कि वो लोग जो मरे तो उनकी जो है बात तक उन्हें याद किया जाता है, वो माइटी डेड है हमारी थिंग ऑफ ब्यूटी।
All lovely tales that we have heard और रेड। किसकी लवली टेल्स सुनते हैं आप? फ्रीडम फाइटर्स की कहानियाँ पढ़ते हो, आप किन लोगों की कहानियाँ पढ़ते हो, उन्होंने ये करा समाज के लिए, ये करा, ये करा, तो वो जो लोगों की कहानियाँ हैं ना, वो माइटी डेड जो है वो है thing of beauty. And they are like endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heavens brink. और ये सब थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है? ये नेचर हो गया, ये कहाँ से आ रहा है हमारे पास में? अब वो सोर्स बता रहे हैं हमारे को इस थिंग ऑफ ब्यूटी की। ये जो थिंग ऑफ ब्यूटी है, ये जो नेचर है, ये क्या है? ये एक फाउंटेन की तरह है जो हेवन से हमारे पास आया है, यानी कि ये भगवान ने हमें, गॉड ने हमें प्रोवाइड करी है थिंग ऑफ ब्यूटी। ये हेवन से सीधा हमारे पास में आई है, तो ये एक फाउंटेन की तरह है जो हेवन से हमारे पास आया है, तो इसलिए हम जितने जितना एंजॉय करना चाहे उतना हमें करना चाहिए, ठीक है। तो लास्ट में वो कहते हैं ये सारी थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है? It is an endless fountain of immortal drink pouring unto us from heaven's brink, जो हेवन से हमारे पास आ रही है। नेचर कहाँ से आ रहा है? हमने बनाया है कुछ नेचर का? नहीं ना, भगवान ने बनाया। तो वो कह रहे हैं ये सब कहाँ से आ रहा है? हेवन से आ रहा है। हम मर जाएंगे बट नेचर हमेशा वैसे के वैसा इमॉर्टल है, अभी तक आया है, सालों पहले से आज तक नेचर बिल्कुल वैसा। That's why he is calling nature immortal drink pouring unto us. कहाँ से आ रही है? Heaven's brink. तो विद दिस ये पोएम भी कंप्लीट होती है। अब हम पढ़ेंगे अपनी अगली poem Aunt Jennifer's tiger. Last में पढ़ाऊंगी द रोड साइड। है Aunt Jennifer's Tiger, इसको लिखा है एंड्रीन रिच ने। और यहाँ पे वो हमें जो है, अगर ये नाम पोइटिस की बात करें एंड्रीन, तो ये एक फेमिनिस्ट पोएट है। तो जो भी पोएम्स इन्होंने लिखी है, उन्होंने वुमेन के लिए बहुत सारी ऐसी पोएम्स लिखी है जहाँ उन्होंने वुमेन के राइट्स के लिए बात करी है, वुमेन लाइफ में क्या क्या चीज़ों को झेलती है उनके बारे में उन्होंने बात करी है। और यहाँ पे वो बात करी है उन्होंने आंट जेनिफर के थ्रू। कई बार कुछ लेडीज़ ऐसी होती हैं कि उनको घर में जो है बिल्कुल भी फ्रीडम नहीं मिलता है, उनके जो हस्बैंड्स होते हैं या उनके जो बेटे भी हो गए वो बिल्कुल उन्हें अच्छे से ट्रीट नहीं करते हैं, वो अपनी मर्ज़ी का कुछ नहीं कर पाती हैं, रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, तो धीरे धीरे वो बहुत परेशान रहती है अपने लाइफ में, बट चाह कर भी कुछ डर के मारे बोल नहीं पाती हैं। तो उन लेडीज़ का दर्द उन्होंने दिखाया है आंट जेनिफर के थ्रू। ये आंट जेनिफर क्या कर रही हैं, इनके पास एक ऐसा पैनल सा है, इस पे कढ़ाई करी जा रही है, एम्ब्रॉयडरी करी जाती है, तो ये उस पैनल पे एक टाइगर बना रही हैं। अब टाइगर ही क्यों बना रही हैं, शीप क्यों नहीं बना रही है? Because sheep अगर आप वैसे देखो कंपैरिजन करो तो शीप को टाइगर खा जाता है, शीप थोड़ा सबमिसिव वीक सी दिखती है, बट टाइगर क्या है? टाइगर जंगल का राजा, फेरोशियस, किसी से नहीं डरता। तो हमारी आंट जेनिफर टाइगर बना रही हैं, यानी कि अपना मन जो है वहाँ पे उसमें कड़ाई कर रही हैं। वो वो भी चाहती है कि वो टाइगर की तरह बन जाए, जो मन में आए वो करे, उन्हें भी फ्रीडम मिले, वो भी बहुत ताकतवर हो जाए, वो भी टाइगर की तरह गुर्रा पाए, अपने आप को दबा के ना रखे अपने हस्बैंड की वजह से और फिर जो है मेल डोमिनेंस की वजह से, बट वो ऐसा कुछ कर नहीं पा रही है। तो एट द एंड वो अपने मन में जो भी दबी हुई डिजायर्स है वो कैसे निकाल रही हैं, उस टाइगर को बना के। तो चलो पढ़ते हैं अपनी इस पोम को, आंट जेनिफर्स टाइगर। तो Aunt Jennifer's tigers prance across screen, bright topaz denizens of a world of green. तो आंट जेनिफर के टाइगर प्रांस कर रहे हैं, प्रांस मतलब कूदते हुए। वो टाइगर कैसे बना रही है, ऐसे हंसते खेलते हुए और बहुत टशन में कूदते हुए बना रही हैं स्क्रीन पर। स्क्रीन क्या हो गया, वो कैनवस, वो जो वो कपड़ा है उसके ऊपर।
कैसे बनाए उन्होंने? वो ब्राइट चमकते हुए। टोपैज होता है येलो से कलर का एक, एक क्रिस्टल होता है आप मान लो, तो वो कह रही है ऐसे चमकता हुआ टोपैज जैसे कलर का वो उसको बना रही है, येलो वाले कलर का। और वो कौन है? Denizens of world of green. Denizen मतलब होते हैं रहने वाले, डेनिजन मतलब क्या होता है? जो जिस जगह पे रह रहा होता है, सिटीजन हो गया, denizen of world of green. किसको बना रही है? एक ऐसा जानवर बना रही है जो पीला है, चमकता हुआ, रहने वाला कहाँ का है? वर्ल्ड ऑफ ग्रीन का। वर्ल्ड ऑफ ग्रीन क्या हो गया? फॉरेस्ट हो गया। तो कौन सा ऐसा जानवर है जो फॉरेस्ट में ऐसे चमकता हुआ बहुत रहता है, पीले रंग का? तो वो टाइगर है। They do not fear the man beneath the tree. अब जैसे आंट जेनिफर तो मैन से डरती हैं, अपने हस्बैंड से डरती है, अपने और, अ, घर के जितने भी मेल्स हैं उनसे डरती है, बट ये टाइगर नहीं डरते। They do not fear the man beneath the tree. और यहाँ पे मैन बीनीथ द ट्री कौन है? ये मैंने लास्ट ईयर भी आपके जो है, अ, बड़े भाई बहनों को समझाया था, इस पे क्वेश्चन भी आए थे एग्जाम में। मैन बीनीथ द ट्री सबसे पहले तो है मेल डोमिनेंस शो कर रहा है कि जो हमारी आंट जेनिफर है वो बहुत ज़्यादा डरती हैं अपने हस्बैंड से, और बहुत सारी लेडीज़ ऐसी होती हैं जो मेल डोमिनेंस के तले दब जाती हैं, बट ये टाइगर नहीं दबेगा। टाइगर के लिए मैन बीनीथ द ट्री कौन है? वो शिकारी जो, जो है पेड़ के पीछे छुपा होगा, उसको शिकार करने के लिए टाइगर उससे भी नहीं डर रहा है। तो टाइगर को किसी का डर नहीं है, he doesn't even care about the man beneath the tree, यानी कि उसे अपने शिकारी से भी डर नहीं लग रहा है। They pace in sleek chivalric certainty. Pace मतलब होता है चलना, फ्रीली मूव करना। स्लीक मतलब होता है एलिगेंटली, जैसे लिजर्ड चलती है बिल्कुल वैसे स्लीक स्टाइल में, एफर्ट नहीं लग रहे चलने में। शिवलरिक मतलब होता है स्ट्रॉन्ग, बिल्कुल बहुत बहादुरी से जो है हमारा टाइगर चल रहा है। तो शिवलरिक मतलब हो गया ब्रेव, एंड सर्टेनिटी मतलब कॉन्फिडेंस। तो टाइगर की वॉक में क्या दिख रहा है? फ्रीडम, कॉन्फिडेंस, स्ट्रॉन्ग। तो टाइगर फ्रीडम से भरा हुआ है, टाइगर स्ट्रॉन्ग है, टाइगर शिवलरिक है। बट हमारी आंट जेनिफर कैसी है? बिल्कुल सबमिसिव, बिल्कुल वीक है, चाहे तो भी वो कुछ अपनी आवाज़ नहीं उठा सकती, अपने मन की मर्जी नहीं कर सकती। तो वो अपने से बिल्कुल एक कंट्रास्टिंग एलिमेंट अपनी जो है अपने ड्राइंग में बना रही हैं, अपनी एम्ब्रॉयडरी में कर रही हैं। कहाँ वो जो है इतनी वीक, कुछ भी नहीं कर पा रही है अपनी लाइफ में, और वो कैसी बनना चाहती है, वो भी इस टाइगर जैसे बनना चाहती हैं जो किसी से नहीं डरता है। चलो आगे बढ़ते हैं। Aunt Jennifer's finger fluttering through her wool, find even the ivory needle hard to pull. तो आंट जेनिफर की फिंगर्स फ्लटर कर रही हैं, कांप रही हैं। अब क्या कांप वो इसलिए रही हैं क्योंकि वो बीमार है? नहीं, वो इसलिए कांप रही हैं बिकॉज शी इज डोमिनेटेड. कई बार आप टेंशन में होते हैं ना तो भी आपकी उंगलियां कांपती हैं। तो वो इतने टेंस है अपनी मैरिड लाइफ में, इतना उनको टेंशनों से और बुरी चीज़ों से भरी हुई है दैट उनकी उंगलियां तक कांप रही हैं उस वो जो है एम्ब्रॉयडरी करते हुए। एंड जो है इतनी कांप रही है उनकी उंगलियां that she find the ivory needle, यानी कि वो जो नीडल है आइवरी एक टाइप का मान लो एक एक, एक तरीके का वुड नहीं होएगी, आइवरी एक टाइप का मटेरियल होता है जिससे सुई बनी हुई है, जो वो सुई जो है उसको जो है एम्ब्रॉयडरी करने के लिए उसको पुल करने में भी जो है उन्हें कह रहे हैं इतना एफर्ट लग रहा है, ऐसे उनकी उंगलियां काँप रही हैं। और वो काँप इसलिए नहीं रही है that she is not physically well, energy नहीं उनमें, इतने डरी हुई हैं मन से कि वो जो है एम्ब्रॉयडरी भी सही से नहीं कर पा रही हैं। The massive weight of uncle's wedding band sit heavily upon Aunt Jennifer's hand. Massive मतलब क्या हो गया, बहुत भारी वजन है अंकल के वेडिंग बैंड का। वेडिंग बैंड मतलब अंगूठी जो शादी के वक्त, सगाई के वक्त पहनाई जाती है। तो वो कह रही है अंकल की जो वो शादी की अंगूठी है, सगाई वाली जो अंगूठी है, वो इतनी भारी है कि आंट जेनिफर के हैंड पे उसका बहुत बोझ है। अब क्या अंगूठी भारी हो सकती है? ऐसे कितने तोले की पहना दी भैया जो हाथ ही भारी हो गया? नहीं, यहाँ इसका सिंबॉलिक मीनिंग है, यानी कि जब उन्होंने शादी करी, सगाई करी और वो जो अंगूठी आई तो उसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें और उन्हें मिली जो अंकल उन्हें डोमिनेट करते हैं, उनके मन की नहीं करने देते, उनकी सुनते नहीं हैं, उनको आवाज़ नहीं उठाने देते होंगे या उनसे उनको कभी टाइम नहीं देते होंगे। तो वो जितनी भी बुरी बुरी चीज़ें जो उनकी शादी करने पे उनके साथ हो रही है वो बोझ बन गया उनके हाथों के ऊपर। तो वेडिंग बैंड यानी कि वेडिंग बैंड क्या दिखा रहा है, वो जो रिंग है वेडिंग की वो क्या सिम्बलाइज कर रही है, ऑल द बैड एक्सपीरियंसेस जो उनको शादी के बाद उन्हें झेलने पड़ रहे हैं उस रिंग की वजह से, यानी कि अंकल की वजह से, वो उससे उनके हाथ पे बोझ पड़ गया, यानी कि उनकी लाइफ पे बोझ पड़ गया है। ठीक है, चलो आगे पढ़ते हैं। When aunt is dead her terrified hand will lie still ring with the ordeals she was mastered by. अब वो कह रहे हैं जब आंट मर भी जाएंगी ना तो भी उनके हाथों पे वो अंगूठी रहेगी, तो भी उनके हाथों में वो डर दिख रहा होगा कि हाँ उन्होंने अपनी लाइफ में पूरी लाइफ जो वो चाहती थी वो नहीं कर पाई, जैसा वो खुल के जीना चाहती थी कि उन्हें अपने राइट्स मिले वो सब वो नहीं कर पाई, वो उनके डेथ के बाद भी दिखेगा। और जब वो मर भी जाएंगी तो मरने के बाद भी उनको उनके हस्बैंड के नाम से याद करा जाएगा। मे बी उनको जब जो है उनको दफन किया जाए तो वो जो एक स्टोन लगाया जाता है उस पर भी वाइफ ऑफ लिखा होगा उनके हस्बैंड का नाम। तो throughout her life and even death के बाद भी वो अंकल से अपना पीछा नहीं छुटा पाएंगी, ये वो कह रहे हैं। और लाइफ में तो कभी उन्होंने कुछ अच्छा देखा ही नहीं, जब मर भी जाएंगी तो उनके हाथ देख के कोई भी समझदार आदमी होगा तो पहचान लेगा दैट ये जो थी डरे हुए हाथ हैं, ये डर के जीती थी अपनी ज़िंदगी। ठीक है। But the tigers in the panel that she made will go on prancing proud and unafraid. But एक चीज़ है जहाँ पे आंटी का डर नहीं दिखेगा, वो सिर्फ और सिर्फ है उस उनकी ड्राइंग पे जो एम्ब्रॉयडरी उन्होंने करी, अगर उसको देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा आंटी अंदर से कैसी थी। बिल्कुल उस टाइगर पे थी, यानी कि टाइगर तो अभी भी वैसा ही है उनके पैनल पे, कैसा है, प्राउड है, चल रहा है। प्रांसिंग मतलब होता है चलना, तो वो कैसे चल रहा है, बहुत ही प्राउड ही। प्राउड में कौन होता है, जो डरता नहीं, ठीक है, जो खुद पे कॉन्फिडेंट होता है, एंड अनअफ्रेड, वो बिल्कुल भी डरेगा नहीं। ठीक है, तो विद दिस ये आपका जो है कंप्लीट होती है poem. Still ring with ordeals वाली लाइन मैंने अभी नहीं पढ़ी है, बता देती हूँ। ओडील्स मतलब होती है बैड एक्सपीरियंसेस। तो जब वो मर भी गई हैं उनके हाथ देख के पता चल रहा है कि इन्होंने अपने लाइफ में बहुत कुछ बुरी चीज़ें झेली होंगी अपनी मैरिड लाइफ में, बट उनका जो टाइगर है, अगर उनके मरने के बाद अगर हम उनके टाइगर वाली पेंटिंग को देखेंगे, एम्ब्रॉयडरी वाले उस कपड़े को देखेंगे तो दिख जाएगा कि उनके टाइगर कितने फिरोशियस है। वो तो हमेशा उनकी आर्ट तो हमेशा जिंदा रहेंगी, आंटी तो मर गई हैं, ठीक है। तो वो दिखा रहे हैं कि अंदर से वो बिल्कुल इस टाइगर जैसा बनना चाहती थी, अंदर से वो फीलिंग टाइगर वाली थी उनकी, बट वो कभी बन नहीं पाई एंड उन्होंने जो है गिव अप कर दिया, she died, वो नहीं कर पाई, ठीक है। तो with this let's end this poem, ये कंप्लीट होती है। अब पढ़ते हैं अगली poem the Roadside Stand. ये बहुत लेंथी लगती है पोएम, अभी बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे हम रोड साइड स्टैंड।
करते हैं अपनी आखिरी पोएम जिसका नाम है A Roadside Stand, जिसको लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। ये पोएम पता नहीं स्टूडेंट्स को डिफिकल्ट लगती है because नहीं ये लेंथी है, डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं है। जो भी कुछ लाइन आपको समझ नहीं आई थी पोएम पढ़ के आज आ जाएगी, क्योंकि मैं तुम्हें पढ़ाने वाली हूँ एक एक लाइन इन डिटेल। और ये बहुत इंटरेस्टिंग पोएम है। होता क्या है इसमें, पोएट हमें बता रहे हैं कि देखो कई बार जब तुम रास्ते से हाईवे से निकल के जाते हो तो बहुत सारी दुकानें दिखती है तुम्हारे को, कहीं चिप्स बिक रहे होंगे, कहीं कोल्ड ड्रिंक बिक रहे होंगे, कहीं सब्जी फल फ्रूट बिक रहे होते हैं। कुछ लोग जो है हाईवे पे स्टैंड सा लगा लेते हैं और ये सोचते हैं कि यार आते जाते जो शहर के लोग हैं जब घूमने जा रहे हैं कुछ हमारे से भी खरीद लेंगे। बट हम शहरी लोग ना बहुत मतलबी हो जाते हैं, बहुत कंजूस हो जाते हैं उस समय पर, बहुत ज़्यादा कुछ सोचते हैं कि नहीं नहीं हम इनसे क्यों खरीदें, पता नहीं किस क्वालिटी का सामान होगा इनके पास में, क्या रखा होगा। और जो है कभी उनको नहीं कहते कि अरे कौन रुकेगा, कौन खरीदे इनसे, और अपनी ही जो है धुन में अपनी डेस्टिनेशन पे निकल पड़ते हैं। तो आज वो हमें ये बताएंगे कि वो रोड साइड स्टैंड के लोगों को कैसा लगता होगा जब वो सुबह से शाम तक अपनी दुकान पे बैठते हैं और वेट करते हैं कि हज़ार गाड़ियों में से कुछ गाड़ी तो रुक जाए, दो तो रुके, तीन तो रुके, पूरे दिन में सौ रुपये दो सौ रुपये तो हम कमा लें। और जब कोई भी नहीं रुकता है तो उन्हें कैसा लगता है ये वो बताएंगे हमें इस पोएट के थ्रू। और ये सिखा रहे हैं वो कि जब भी आप कभी घूमने जाओ या कोई भी स्टैंड अगर आपको दिखे ऐसा कि किसी ने जो है अपने घर में जो है रोटी कमाने के लिए अगर कोई इनिशिएटिव लिया है तो उससे सौ दो सौ रुपये, दस रुपये, पचास रुपये का कुछ सामान हमें ज़रूर खरीद लेना चाहिए। चलो आगे पढ़ते हैं अपनी इस पोएम को। The little old house with a little new shed in front at the edge of a road where the traffic stead. यानी कि वो कह रहे हैं कि एक लिटिल ओल्ड सा हाउस है, पुराना सा घर है, ये गरीबी शो कर रही है उन लोगों की, लिटिल ओल्ड हाउस है with a little new shed. अब उन्होंने लिटिल छोटा सा एक नया शेड डाला है, एक ऐसी शेड सा डाल दिया है नीचे, यहाँ पे ऐसी दुकान सी लगा दिया है जहाँ पे फल सब्जी वो बेच रहे हैं। In front at the edge of the road where the traffic sped, कहाँ पे, मेन रोड पे जहाँ से गाड़ियाँ निकलती हुई जाती है, जहाँ से ट्रैफिक निकलता हुआ जाता है। A roadside stand that too pathetically plead, क्या लगाया उन्होंने, एक रोड साइड स्टैंड लगाया, रोड साइड छोटी सी दुकान लगाई है जो जो है क्या कर रही है वो भी पथेटिकली प्लेड कर रही है। अगर आप उस रोड साइड स्टैंड को पथेटिक, पथेटिक कोई चीज़ होती है जिसमें आपको देख के तरस आ जाए, अरे क्या है ये, ये तो ऐसा सा रोड साइड स्टैंड है, वो रोड साइड स्टैंड खुद पथेटिकली प्लेड, प्लेड मतलब गुजारिश कर रहा है आते जाते लोगों से कि यार मेरे से कुछ खरीद लो जिससे मेरे भी जो मालिक है वो भी कुछ पैसा कमा ले। तो इतना बेचारा सा स्टैंड है, स्टैंड भी कोई बड़ा आलीशान सा नहीं है, तो सोचो कैसे उन्होंने पैसे इकट्ठे करके उस स्टैंड तक को बनवा के लगाया होगा।
बट कमाई उनकी कुछ होती नहीं है क्योंकि कोई कुछ खरीदता नहीं है। It would not be fair to say for dole of bread, but for some money the cash whose flow supports the flower of cities from sinking and withering faint. अब ये तीन लाइन बच्चों को वैसे समझ नहीं आ रही है, अब बताती हूँ। वो कह रहे हैं ये रोड साइड स्टैंड उन्होंने लगाया है, but it would not be fair to say for dole of bread. कोई भीख मांगने के लिए नहीं लगाया है। डोल ऑफ ब्रेड मतलब ब्रेड मांगना, डोनेशंस मांगना एक तरीके से। तो वो जो इन्होंने रोड साइड स्टैंड लगाया उन्होंने कोई भीख मांगने के लिए नहीं लगाया है, बिजनेस कर रहे हैं, वो बिजनेस करने के लिए लगाया है। तो वो इसलिए उन्होंने कहा it would not be fair to say for dole of bread but for some money. उन्होंने कुछ पैसे के लिए लगाया है, कैश के फ्लो के लिए लगाया। कैश क्या होता है, मनी फ्लो ही तो करता है, एक जगह से दूसरी जगह होके जाता है, कैश फ्लो ही तो करता है। वो वो जो है उन्होंने रोड साइड स्टैंड अपना, वो रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, इंडिपेंडेंट लोग हैं जो है, उनमें जो है सेल्फ रिस्पेक्ट है। वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने सोचा यार कुछ काम करते हैं, पैसा कमाते हैं किसी तरीके से। तो what they thought, वो कहते हैं एक बिजनेस करते हैं। तो it would not be fair to say for dole of bread, donation नहीं मांग रहे हैं वो, वो क्या कर रहे हैं, इंडिपेंडेंट होके जो है अपना एक इनिशिएटिव दिखा के उन्होंने बिजनेस शुरू करा है। एंड वो हमसे क्या मांग रहे हैं, मनी, वो हमसे पैसा मांग रहे हैं अपनी चीज़ों के बदले, कैश मांग रहे हैं। वही कैश जिसका फ्लो सपोर्ट करता है फ्लावर ऑफ सिटीज़ को from sinking and withering faint. Flower देखें मुरझा जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, फेंट मतलब ख़राब हो जाते हैं बिल्कुल। बट वो कह रहे हैं कि जो फ्लावर्स हैं सिटीज़ के, यानी कि हम शहरी लोग जो हैं, हमारे पास पैसा होता है क्योंकि शहर में डेवलपमेंट आती है, शहर में मॉल भी है, अच्छी सड़क भी है, अच्छे घर भी है, पोस्ट ऑफिस भी है, बैंक भी है, और सब जो है मार्केट में जो सामान बिकता है लोग जाके खरीदते भी हैं, इतनी पॉपुलेशन भी है। तो वो कह रहे हैं वो शहर के लोग जिन पे इतना पैसा है, वो पैसा उनको फेंट नहीं होने देता, मुरझाने नहीं देता। जैसे शहरी लोग अच्छे से अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं उस पैसे से, हम भी थोड़ा सा वही पैसा चाहते हैं कि वो थोड़ा पैसा हमें भी दे दो, हमारे से हमारी चीज़ें खरीद के, जिससे हम भी अच्छे से अपना जीवन चला पाएँ। चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत इमोशनल पोम है ये। So next stanza, the polished traffic pass with the mind ahead. But polished traffic, चमचमाती हुई गाड़ियां जाती है, माइंड अहेड, अपने से मतलब उन्हें नहीं फर्क पड़ता क्या रोड साइड स्टैंड है, कुछ खरीद ले। और if ever aside a moment then out of sorts at having the landscape marred with the artless paint. और if ever aside, अगर बाई चांस ऐसा हो कि कोई उनके रोड स्टैंड की तरफ देख ले, तो वो क्या करते हैं, then out of sorts, out of sorts मतलब परेशान हो जाना, अरे एकदम से अगर आपको बुरा सा फील हो, इरिटेटेड फील हो, उसको कहते हैं आउट ऑफ सॉर्ट्स, निराश हो जाना। तो वो निराश हो जाते हैं रोड साइड स्टैंड को देख के, because उन्हें लगता है कि ये जो लैंडस्केप है पीछे का, इतनी ब्यूटीफुल जगह होती है ना, हाईवे पे पहाड़ दिख रहा है, खेत दिख रहे हैं, वो देखते हैं अरे यार इस रोड साइड स्टैंड की वजह से तो पूरी ब्यूटी खराब हो गई है पूरे माहौल की। तो इसलिए वो क्या करते हैं, ये नहीं कि कुछ खरीद ले उसे जाके, और अजीब सी शक्लें बनाते हैं कि क्या सड़ा सा यहाँ पे दुकान लगा लिया है, सारी ब्यूटी खराब कर दी हमारे हाईवे की, ऐसे करते हैं कुछ शहर के लोग। और
और जो है इरिटेट होंगे क्या देख के, of signs that with N turn wrong and S turn wrong. और अगर जाते हुए रुक भी जाएं और इरिटेट होते हैं रुक के देख के क्या कि अरे यार ये कैसे अनपढ़ लोग हैं, कितने बेवकूफ़ लोग हैं, इनको तो ये भी नहीं पता नॉर्थ साउथ का डायरेक्शन गलत लगा हुआ है, कमियां निकालते रहते हैं उनको जो है उनके स्टैंड की और उनके जो लगाए हुए डायरेक्शंस की, बट कभी ये नहीं कहेंगे कि कुछ जाके इनसे खरीद लें। एंड किस चीज़ को देख के वो परेशान होते हैं, तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें बताई हैं जिससे देखकर जो है सिटी के लोग अगर कोई ध्यान भी दे दे उनके जो स्टैंड पे तो ये नहीं सोचता कि जाके कुछ खरीद लो, इरिटेट होते हैं कि क्या गंदे से पेंट वाला स्टैंड लगा दिया, ख़राब कर दी ब्यूटी, अरे इन्होंने तो साइन सही से नहीं लगा रखे हैं। या फिर क्या देख के परेशान हो जाते हैं जो वो लोग चीज़ें बेच रहे होते हैं, offered for sale wild berries in wooden carts और crooked neck golden squash with silver warts. और कई बार तो वो लोग उनकी चीज़ें ही देख के भी परेशान हो जाते हैं, यार ये कैसी क्वालिटी की सब्जियां बेच रहे हैं, कैसी वाइल्ड बेरीज बेच रहे हैं ये वुडन क्वार्ट्स में। वुडन क्वार्ट्स मतलब हो गया जो बास्केट्स होती है ना वुडन की जिसमें सामान रखा जाता है, वो वो लोग क्या होते हैं इनके चीज़ों को खाने की जो चीज़ें बेचे उसकी क्वालिटी को देखकर भी इरिटेट होते हैं, कहते हैं कैसा सा इनका जो है सब्जी है, इनका जो स्क्वैश है, स्क्वैश एक तरीके का लौकी होती है ना, लौकी घिया, उसके एक भाई बहन वाली सब्जी होती है वो, तो वो कह रहे हैं कैसा सा इनका जो है स्क्वैश कैसा सा, उसकी क्रिकेट नेक है, मुड़ी हुई सी गर्दन है स्क्वैश की, इस पर सिल्वर वाट्स है, वाट्स मतलब धब्बे से लगे हुए सिल्वर सिल्वर, इनकी तो सब्जी की भी क्वालिटी अच्छी नहीं है, कैसा चीज़ें ये लोग बेच रहे हैं, ऐसे बोलते हैं वो। और beauty rest in a beautiful mountain scene, या फिर रुक के क्या देखेंगे, कोई ब्यूटी जो भी पीछे जो है पेंटिंग अगर उनको कोई वो उनके अपनी दुकान पे बेच रहे हो या उसको देख लेंगे, या पीछे जो सीनरी दिख रही है उनके स्टैंड के पीछे जो पहाड़ होगा, जो खेत होगा, हाईवे तो ऐसे ही होते हैं ना सुंदर सुंदर पीछे तक जगह दिख रही होती है, उसको खड़े होकर देख लेंगे, वरना तो कोई उनकी तरफ मुड़ के देखता भी नहीं, गाड़ी लेके सीधे चले जाते हैं। और अगर कोई देखेगा भी तो ये नहीं कहेगा जी भाई साहब ये सब्जी कितने की दी, जरा एक किलो हमें भी दे दो, नहीं, ये क्या करेंगे, नखरे दिखाएंगे, सब्जी भी बेकार है, साइंस भी गलत लगाए हैं, ऐसे। चलो आगे पढ़ते हैं। You have the money but if you want to be mean why keep your money this crossly and go along. अब ये लाइन मोस्ट डिफिकल्ट लाइन है इस पोम की। अब ये लाइन आप दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ सकते हो, या तो ये सोचो कि जब नखरे दिखाते हैं ये सिटी के लोग गाड़ी रोक के कि अरे डायरेक्शन गलत है, अरे क्या गंदी गंदी सब्जियां बेच रहे हैं, अरे क्या ख़राब कर दिया एटमॉस्फेयर को पूरा यहाँ के, तो वो लोग जो है सिटी के लोगों को दे जब ऐसी हरकत करते हैं तो या तो तुम इन दोनों लाइन्स को समझ सकते हो कि विलेजर्स या फिर वो रोड साइड स्टैंड के जो लोग हैं, बिजनेस जो कर रहे हैं वो रोड साइड स्टैंड वाले, वो ये रिप्लाई करते होंगे अपने मन में उनको, या फिर तुम पोएट की तरफ से भी देख सकते हो कि ये पोएट ने भी कही है ये लाइंस। तो पहले अगर तुम उनके हिसाब से देखो कि जब रोड साइड स्टैंड वालों को ऐसा रिएक्ट करते हैं सिटी के लोग, तो रोड साइड स्टैंड वाले क्या कहते हैं, यू हैव द मनी, हाँ हमें पता है हमने स्टैंड लगाया, हमारे पे पैसा नहीं है, बट तुम्हारे पास पैसा है ना, ठीक है, बट तुम्हें इतना ही मीन होना है, तुम्हें इतनी हमें गंदी गंदी बातें बोलनी है कि हमने जो है डायरेक्शन अच्छे नहीं लगाए, हमारे स्टैंड ब्यूटी ख़राब कर दिया है, सीनरी ख़राब कर दिया है, हमारी सब्जियां भी गंदी क्वालिटी की है, ठीक है, तो अगर तुम लोगों को इतना ही मीन होना है तो कीप योर मनी, रखो अपना पैसा अपने पास में। दिस क्रॉसली मतलब गुस्से में वो भी कहते हैं सिटी स्टैंड के लोग कि हाँ ठीक है,
Road side stand वाले लोग सॉरी कहते हैं कि ठीक है तुम अपना पैसे अपने पास रखो एंड गो अलाउंग, जाओ जाओ यहाँ से, मत रुको, कुछ मत देखो हमारे पास से, कुछ मत खरीदो। तो रोड साइड स्टैंड के लोग भी कभी कभी गुस्से में सोचते होंगे ऐसा, जब सिटी के लोग उनको बुरी भली बातें बोल के जाते होंगे कि अरे तुमने साइन गलत लगा रखे हैं, अरे तुम्हारे तो रोड साइड स्टैंड ने सारी माहौल ख़राब कर दिया। या फिर तुम इसको पोएट के पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हो कि पोएट कह रहे हैं यू हैव द मनी, वो हम लोगों को कह रहे हैं सिटी के लोगों को, तुम्हारे पे पैसा है तो क्यों इतने मीन बन रहे हो, क्यों अपने पैसों को अपनी जेबों में भर के बैठे हो, जाओ जाके इनसे कुछ खरीद लो, जाओ जल्दी खरीदो इनसे जाके। और फिर पोएट क्या कहते हैं, अब ये वाली लाइन तो पक्का पोएट ही कह रहे हैं, the hurt to the scenery wouldn't be my complaint so much as the trusting sorrow of what is unsaid. वो कह रहे हैं हर्ट टू द सीनरी, हाँ मैं भी कहता हूँ कि रोड साइड स्टैंड से थोड़ा पीछे की सीनरी पे जो है गल-, खराब हो रही है वो, क्योंकि उनका स्टैंड इतना सुंदर है, बट मेरी कंप्लेंट वो नहीं है। मेरी कंप्लेंट ये है कि वो जो ट्रस्टिंग सॉरो जो उनके अंदर आया है, ट्रस्टिंग सॉरो मतलब क्या हुआ, देखो उन लोगों ने सिटी के लोगों पे ट्रस्ट करा था कि यार हम बिजनेस करते हैं, हम यहाँ पे स्टैंड खोलेंगे, सब लोग जाते हुए ना हमारे से कुछ खरीद लेंगे, बट वो जो है हम लोगों ने उनका ट्रस्ट तोड़ दिया, हमने उनसे कुछ नहीं खरीदा, तो उससे उनको दर्द हुआ होगा जब हमने उनसे कुछ नहीं खरीदा। तो वो जो ट्रस्टिंग सॉरो है कि उन्होंने ट्रस्ट और हमने उनका ट्रस्ट तोड़ दिया, वो जो दुख उनके अंदर है, इट इज़ अनसेड। उन्हें हमारे पोएट को ये दुख हो रहा है कि यार इन लोगों ने तो इस उम्मीद में स्टैंड लगाया था रोड साइड स्टैंड वालों ने कि हम सिटी के लोग कुछ खरीदेंगे, बट हम हैं बड़े बेशरम, हम इनसे कुछ नहीं खरीदते हैं। तो उन्हें सिर्फ और सिर्फ चिंता रोड साइड स्टैंड वालों की है, किनको, पोएट को। Here far from the city we make our roadside stand. अब ये लाइन कौन कह रहे हैं, रोड साइड स्टैंड के लोग। Here far from the city we make our roadside stand. देखो हमने इस सिटी से इतना दूर अपना रोड साइड स्टैंड लगाया है। And ask for some city money to feel in hand. और हम चाह रहे हैं कि सिटी के लोग हमसे खरीद लो, जैसे हमें भी सिटी का मनी हमारे हाथों में हम फील कर पाए, हम भी पैसा कमा पाए। To try if it will not make our being expand. और हम इसलिए कर रहे हैं सो that हम भी अपनी बीइंग एक्सपैंड कर पाए, हम भी अपना लाइफस्टाइल अच्छा मेंटेन कर पाए, घर पे अच्छा खाना खा पाए, बिजली का बिल जमा कर पाए, बच्चों को पढ़ा लिखा पाए। And give us the life of the moving pictures promise. और हम कुछ पैसा कमा पाए जिससे वो जो पिक्चरें हमें जो दिखाती हैं ना, जैसे सिटी के लोग भी पिक्चर देखते होंगे, रोड साइड स्टैंड के लोग भी पिक्चर, जब आप पिक्चर देखते हो कोई तो पिक्चर में बहुत आपको दिखाया जाता है कि एक लड़का था या लड़की थी, थोड़े गरीब से थे, उन्होंने कुछ मेहनत करी, कोई बिजनेस करा, उनका बिजनेस बहुत चल गया और वो बहुत अमीर बन गए, ऐसा पिक्चरों में दिखाया जाता है। तो रोड साइड स्टैंड के लोग भी देख के उससे मोटिवेट हो जाते होंगे, वो भी सोचते होंगे कि हम कुछ करें, बट पिक्चरों जैसा उनके साथ सच में नहीं होता है। वो स्टैंड लगा रहे हैं तो कोई कुछ खरीद नहीं रहा, तो इसलिए वो कह रहे हैं रोड साइड स्टैंड के लोग कि भाई हमसे कुछ खरीद लो, क्योंकि हमने तो इस उम्मीद में ये स्टैंड लगाया था कि हम भी सिटी का मनी फील कर पाएंगे, हम भी थोड़ा बहुत वैसी लाइफ जी लेंगे जैसे उस पिक्चर में दिखाई जाती है, बट ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। और that life that party in power is said to be keeping from us. और हम उसलिए हमने ये रोड साइड स्टैंड लगाया है क्योंकि हमें वो लाइफ चाहिए जो party in power is keeping from us. Party in power मतलब है गवर्नमेंट। देखो गवर्नमेंट की भी ड्यूटी है
कि वो इन लोगों की जाके मदद करे, इनका लाइफस्टाइल अच्छा बने, इनको अच्छा पैसा कमाई कर पाएंगे तो गवर्नमेंट जाके मदद करे। बट गवर्नमेंट तो मदद कर नहीं रही है, तो इसलिए कह रहे गवर्नमेंट ने मदद नहीं करी, इसलिए हमने अपना Roadside Stand लगाया है जिससे हम खुद कुछ कर पाएँ। बट तब भी कुछ नहीं हो रहा because हम लोग इनसे रोक कर कुछ खरीदते ही नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। It is in news that all these pitiful kin are to be brought out and mercifully gathered in. अब एक न्यूज़ पे बात चल रही है, पोएट बताते हैं that these pitiful, pitiful मतलब जिसमें तुम तरस खाओ, किन मतलब होते हैं फैमिली वाले, ये जो सारे Roadside Stand के लोग हैं इनके लिए बातें चल रही है कि इन सबको इकट्ठा लाया जाएगा और इनको गैदर करा जाएगा, इन सबको इकट्ठा लाके गैदर करेंगे। टू लिव इन विलेजेस, इनके लिए एक विलेज गाँव बनवा देंगे इन लोगों के लिए और इन्हें कहेंगे तुम वहां जाके रहो। Next to the theatre and store, और उनको कहा जा रहा है कि तुम्हारे को जो है ना उस गांव में थिएटर सिनेमा हॉल भी मिलेगा और अलग-अलग दुकानें भी मिलेंगी। Where they won't have to think for themselves anymore, और वहाँ तुम्हें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब तुम सोचो ऐसा कैसे हो गया, वो Roadside Stand के लोग जो इतने पैसे को तरस रहे हैं उनको कौन ये प्रॉमिस करने आ गया कि तुम्हें गाँव में बढ़िया से घर बना के देंगे, बढ़िया मकान होंगे तुम्हारे, वहाँ पानी आएगा, तुम्हें वहाँ पे मूवी देखने के लिए थिएटर भी होगा, ये भी होगा, वो भी होगा। कौन कर रहा होगा उन्हें promises? Yes you are right, politicians. जब भी उनके इलेक्शंस आएंगे वो आके इन्हें फेक प्रॉमिसेस करने स्टार्ट कर देंगे। तो दोबारा खबरें चल रही हैं न्यूज़ में कि इन लोगों की मदद की जाएगी by the government, where they won't have to think about themselves, while greedy good doers, beneficent beast of prey, swarm over their lives enforcing benefits. While ये सब क्या है? ये सब एक झूठे बेनिफिट्स हैं, ये झूठे प्रॉमिस हैं जो ग्रीडी गुड डूअर्स दिखा रहे हैं। ग्रीडी कौन होते हैं? लालची। गुड डूअर्स मतलब जो अच्छा काम करते हैं, तो ये लालची अच्छा काम करने वाले, यानी कि ये धोखेबाजी कर रहे हैं, ये आज अपने वोट मांगने के लिए इनको झूठी उम्मीदें दिखा रहे हैं। These are the beneficent beast of prey. Beast of prey मतलब होता है शिकारी, तो ये शिकारी और अपने मतलब से इन लोगों का शिकार करने आए हैं कि आज इन्हें झूठे वादे करेंगे कि ये हमें वोट दे, फिर ये अपने रास्ते हम अपने रास्ते। They swarm over their lives enforcing benefits. ये इन लोगों को कहेंगे तुम Roadside Stand भी बंद कर दो, तुम गाँव में जाके चलो हमारे साथ, और इनकी सारी चीज़ें इनसे छीन लेंगे। They are swarming, ये मत जैसे मधुमक्खियाँ झुंड बना के किसी के सर पे चढ़ जाती है ना, वैसे ये उनके लाइफ के ऊपर मंडरा रहे हैं अपने बेनिफिट्स के लिए। ये Roadside Stand के लोगों को पॉलिटिशियंस, गवर्निंग, जो लोगों को वोट्स चाहिए वो यूज़ करेंगे अब इन लोगों को, so that they can get benefit. और उनका बेनिफिट क्या है? Votes. That are calculated to suit them out of their wits. और वो उनको ऐसे ऐसे बेनिफिट्स करने के वादे करते हैं, ऐसे ऐसे वादे करते हैं उनको कि वो पागल हो जाए Roadside Stand के लोग, अच्छा जी हमें तो ये भी मिल जाएगा, हमें तो ये भी मिल जाएगा। बट एट द एंड क्या होता है, teaching them how to sleep, they sleep all day. But at the end वो क्या करते हैं, उनको सिखाते हैं अरे तुम चैन की नींद सोना, तुम्हारा घर होगा, तुम्हारे घर के बराबर में थिएटर होगा, ये भी होगा, वो भी होगा, उस गांव में तुम्हें रोजी रोटी सब मिलेगा, तुम आराम से सोना। By teaching them how to sleep, और उन्हें सोने का तरीका सिखा के, यानी कि चैन सिखा के, दे स्लीप ऑल डे। फिर जब उनको वोट मिल जाते हैं, Roadside Stand के लोगों ने वोट दे देते हैं, दे स्लीप ऑल डे, फिर वो पॉलिटिशियंस कुछ नहीं करते हैं। And destroy their sleep in the Asians में। और उसके बाद क्या होता है, वो रोड साइड स्टैंड के लोग जिनके प्रॉमिस, जब कभी किसी का प्रॉमिस टूटता है ना तो वो टेंशन में आ जाते हैं, और टेंशन में होते हो तो रात को नींद नहीं आएगी। तो इसी तरीके से ये जो है गवर्न गवर्निंग बॉडी के लिए जो लोग लड़ते हैं वो आके पहले झूठे झूठे वादे करते हैं रोड साइड स्टैंड के लोगों को, हम ये करेंगे वो करेंगे, उन्हें बहुत ज़्यादा सपने दिखाते हैं और फिर वो सपने उनके तोड़ के खुद तो अपना वोट लेने के बाद जो है आराम से अपनी ज़िंदगी जीते हैं। और वहाँ रोड साइड के स्टैंड के लोग परेशान होते हैं, पूरी पूरी रात उन्हें नींद नहीं आती क्योंकि जो उनको सपना दिखाया गया था वो पूरा नहीं हुआ है। चलो अगला स्टैंजा पढ़ते हैं। Sometimes I feel I myself can hardly bear the thought of so much childish longing in vain. I कौन हो गया? पोएट। पोएट कह रहे कभी कभी मुझे खुद बहुत बुरा लगता है कि ये जो इतनी सारी चाइल्डिश लॉन्गिंग है ये सब बेकार में है। चाइल्डिश लॉन्गिंग मतलब जैसे एक बच्चा जिद करता है ना, मुझे ये बलून चाहिए, मुझे ये फ़ोन चाहिए, तुम भी करते हो कि मुझे ये स्कूटी चाहिए, छोटे बच्चे ये वाला टॉय चाहिए, तो वैसे ही ये जो रोड साइड स्टैंड के लोग हैं इनके अंदर भी एक चाइल्डिश लॉन्गिंग है कि यार ये सिटी के लोग हमारे से आगे कुछ खरीद लेना, प्लीज़ कुछ खरीद लें, बट इनकी ये सारी लॉन्गिंग वेन में है, कोई फ़ायदा नहीं है इसका। वेन मतलब यूजलेस, बिकॉज मम्मी पापा तो बच्चों को कुछ खरीद के दे भी देंगे, ये सिटी के लोग तुम्हारे पे तरस खा के तुम्हारे से कुछ नहीं खरीदने वाले हैं। The sadness that lurks near the open window there, that waits all day in almost open prayer. एक सैडनेस, एक दुख है, लर्क मतलब मंडरा रहा है उस रोड साइड स्टैंड के विंडो पे, वहाँ पे जो विंडो में अंकल बैठे होंगे, आंटी बैठी होंगी चीज़ें बेचने के लिए, वो सैड है और वो ओपन प्रेयर कर रहे हैं, वो हर समय प्रेयर कर रहे हैं भगवान कोई तो रुक के हमारे से कुछ खरीद ले, बट कुछ नहीं होता है क्योंकि हम लोग कुछ भी नहीं खरीदते हैं उनसे। दे प्रे, और वो क्या प्रे करते हैं साइलेंटली पूरा दिन अपनी खिड़की में बैठ के, अपनी जो है काउंटर पे बैठ के वो क्या प्रे करते हैं। They wait all day in almost open prayer. क्या प्रे करते हैं वो? For the squeal of brakes, यार किसी गाड़ी ने ब्रेक मारे, एक गाड़ी रुक जाए, the sound of stopping car of all the thousand selfish car that pass, काश एक सेल्फिश कारों में से इन थाउजेंड में से एक तो रुक जाए। Just want to inquire what a farmers prices are, कि हमारे प्राइस पूछने के लिए, हमारे से कुछ खरीदने के लिए काश एक गाड़ी तो रुक जाए, बट ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। And one did stop, but वो कह रहे हैं हाँ हाँ एक दिन ऐसा हुआ था, एक गाड़ी रुकी थी, but only to plough up grass, but वहाँ क्यों रुकी थी? वहाँ से यू टर्न लेने के लिए, और उस यू टर्न लेने के मारे जो रोड साइड स्टैंड के आगे घास उगी हुई थी वो भी उन्होंने खराब कर दी। In using the yard to back and turn around, and another to ask the way to where it bound, या फिर कोई रुक के हम रास्ता पर पूछते रोड साइड स्टैंड, अंकल वो आगे वाला रास्ता कहाँ से, जब गूगल मैप भी हमें समझ में नहीं आ रहा होता ना तो हम उनसे रुक के पूछते हैं, बट ये नहीं एक चिप्स ले लें, थोड़ी सी सब्जी ले लें जो भी बेच रहे हैं, नहीं अपनी तो मदद उनसे ले लेते हैं, उनकी कभी मदद नहीं करते। तो वही कह रहे कि एक गाड़ी रुकी वो यू टर्न लेने के लिए, एक गाड़ी रुकी जो है रास्ता पूछने के लिए। And another to ask could this sell it gallon of gas, और एक पूछ रहे आपके पास गैस है, ये बाहर के देश के पोएम है तो बहुत गैस से गाड़ियाँ चलती हैं, हमारे यहाँ भी सीएनजी है तो वहाँ पे भी गैस, तो कोई उनसे पूछता है आपके पास गैस है, बेचते हो आप लोग गैस, तो पोएट कहते हैं दे कुडंट, अरे नहीं है भाई उनके पास गैस, They had none, didn't it see, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, वो लोग सब्जी भी कैसी जो है बेच रहे हैं इतनी मुश्किल से, तुम्हें लग रहा है उन पे पेट्रोल और गैस होगा, पागल हो गए हो तुम। तो पोएट को गुस्सा आता है। No in country money the country scale of gain the requisite lift of spirit have never been found. तो वो कह रहे हैं कंट्री मनी, ये जो रोड साइड स्टैंड के लोग, ये जो विलेजर्स के पास जो ये मनी है, इनके मनी में द स्केल ऑफ गेन, यानी कि जो लाइफ को सपोर्ट करने के लिए जो पैसा चाहिए ना, रोटी कपड़ा मकान के लिए जो एक सिंपल इनकम चाहिए, वो भी नहीं है इनके पास में। The requested lift of spirit has never been found, यानी कि जो आपको बेसिक लाइफस्टाइल अपना मेंटेन करने के लिए जो पैसा चाहिए वो भी ये रोड साइड स्टैंड से नहीं कमा पा रहे हैं। और so the voice of the country seems to complain, और कंट्री मतलब रोड साइड स्टैंड के लोग यही कंप्लेन कर रहे हैं कि हमें अपना बिजनेस, हम ये रोड साइड स्टैंड तभी लगा रहे हैं क्योंकि घर का खर्चा नहीं चल रहा है। I can't help owing the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain. अब देखो पोएट बहुत नेगेटिव मूड में चले जाते हैं, वो कहते हैं ना गवर्नमेंट इनकी हेल्प कर रही है, ना हम सिटी के लोग इनसे कुछ खरीद रहे हैं, तो मैं सोच रहा हूँ आए कि सबसे बड़ा तो रिलीफ इनका एक ही तरीका है इन लोगों को जो है शांति देने का, that to put these people at one stroke out of their pain, यानी कि इन्हें एक बारी में मार दो। One stroke out of pain मतलब एक बारी में किसी भी तरीके से इन लोगों को मार दो, ये जितने भी रोड साइड स्टैंड के लोग हैं, जितने भी गरीब लोग हैं, क्योंकि वैसे इनकी लाइफ कठिन है इतनी ज़्यादा, ना गवर्नमेंट कुछ कर रही है ना हम लोग इनकी हेल्प करने के लिए कुछ कर रहे हैं, तो इतनी कठिन ज़िंदगी से जीने से अच्छा तो क्या है ये लोग मर जाए, इन्हें मार दो। बट इतने नेगेटिव मूड के बाद वो कहते हैं मैंने नेक्स्ट डे, अगले दिन मैंने दोबारा इस बात पे सोचा, and next day as I came back into sane, और नेक्स्ट डे जब मेरा दिमाग सही ट्रैक पे आया, मैंने सोचा नहीं नहीं यार मैं तो कल बहुत गलत बात सोच रहा था, तो I wonder, मैंने सोचा how I should like you to come to me, कि मैं चाहूँगा यार मेरे जितने रीडर्स हैं ना वो मेरे पास आए, and offer to put me gently out of my pain, और मुझे मेरे दर्द से बाहर निकाले। और पोएट का दर्द क्या है कि रोड साइड स्टैंड के लोगों से कोई कुछ नहीं खरीद रहा है, तो वो अपने रीडर्स से यहाँ अपील कर रहे हैं, हम पोएम पढ़ने वालों से, कि नेक्स्ट टाइम आप जब भी कहीं जाओ और रोड साइड स्टैंड दिखे तो कुछ ज़रूर उनसे खरीदें, सो that वो लोग भी अपना घर खर्चा चला पाए और अच्छी एक ज़िंदगी जी पाए। तो विद दिस ये पोएम कंप्लीट। एंड गाइज इसके साथ होती है हमारी english की सभी पोएम्स कंप्लीट। अब जो है इस पोएम के हर एक के word meanings and poetic devices and question answer मैं अलग वीडियो बना दूंगी, One Shot, जिसमें हम सारे क्वेश्चंस भी पढ़ लेंगे। पाँच पाँच दस दस क्वेश्चन कराऊंगी हर पोएम के। पोएम के तो छः सात में ही ऐसे क्वेश्चन हो जाएंगे जिससे एग्जाम के लिए बस वो सात क्वेश्चन पढ़ने हैं, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए तुम आंसर कर पाओगे। तो now wait for the base question series. Flamingo one shot भी कंप्लीट हो चुका है, फ्लेमिंगो बुक नहीं पढ़े तो फ्लेमिंगो पढ़ लो, विस्तास नहीं पढ़े तो विस्तास पढ़ लो, और कोई क्वेरीज है तो पूछ लो। इंस्टाग्राम आईडी लिंक देख लो, यहाँ पे सारे नोट्स चल जाएंगे, समरी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते हो अगर तो कम्युनिटी पे देख लेना था। तो मैं चलती हूँ, बाय।